का कि तृतिय के सुब अफसर पर मैं एक बार पुरा आप सभी का हार दिक अभिनेंदन करता हूं श्वागत करता हूं वित्रों साथियों जैसा कि आप जानते हैं आप जिस प्लेटफॉर्म पर जुड़े हुए हैं आप जिस प्लेटफॉर्म पर जुड़े हुए हैं वित्रों जू मैं पोच अधियों जैसा कि आप जानते हैं जुदे हैं गुए हैं आप जिस प्लेट फॉर्म पर जुड़े हुए हैं जानते हुए न परकार के तकनिकी स्वात्यमों का सहारा लेते हुआ हैं अम लोग कोशिश कर रहे हैं कि आपको पुछ ने कुछ नजा चीज दें कि हमारे तकनिकी सहाय इस पर काफी अनुसंदान काफी रिसर्च कर रहे हैं जिसंदे आज का जो हमारा विशय है वह भी अनुसंदान से ही संबंदित है और विशय क्या है विशय है रिसर्च पाराडाइम्स और सोशल रिलेशन्स इन हाईयर एजुकेशन इसमें कई प्रकार के डाइमेंशन्स है कई प्रकार के स्ट्रेक्ट्स हैं और आज के जो हमारे वक्ता है तो है प्रफेसर डॉक्टर खागेंद्र कुमार यह पुर्भ में दीन विभागा द्यक्ष और प्रिंस्पल रह चुके हैं पटना ट्रेनिंग कॉलेज पटना कि आप ऐसे वक्ता हैं जिनको आप सभी लोगों ने कई मंचों से सुना है जाए वो प्रतक्ष रूप से हो जाए वो अप्रतक्ष रूप से हो कई मंचों से आपने उनको देखा है कई मंचों से आपने उनका व्याख्यान सुना है काफी अनुभवी सादगी पूर्ण और शालींता जो है उनकी खाश्यत है उनका व्यक्तित्तु और सामान्य है और जब वो अपनी विशाय पर अपनी बात को रखते हैं अत्यंत तार्क की पूर्ण तरीके से अत्यंत तरीके से अत्यंत विविटतापुर्ण तरीके से वो रखते हैं परकार के एक्जाम्पल्स परकार के दिश्टांतों का भी सारा लिए और जदी देखा जाए तो विशय है आज का उस विशय के जितने भी डाइमेंशन्स हो चाहे वो पैरडाइम्स हो चाहे वो उसके कंपोनेंट्स हो अनेक प्रकार के विभिन नॉलेज लिए हुए ये सब्जेक्ट है ये विशय है और इस विशय पर मैं आज वो अपनी बात को रखेंगे प्रोफेसर डॉक्टर खगेंद्र गुमार पुरुब बिभागा द्यक्ष पुरुब डीन पुरुब प्रिंस्पल पटना ट्रेनिंग कॉलेज पटना आज जैसा कि आप जानते हैं कि ओल्लाइन नेशनल लेक्चर श्रीज का आज तीसरा दिन है सभी लोग कमसा जूर रहे हैं दीरे-दीरे सभी पाटिसिपेंस जूर रहे हैं और जैसा कि मैं पहले दिन से आप सभी को कह रहा हूं हम अपने कारेक्टरम की सुरवात दम निर्धारित समय अनुसार ही करेंगे समय के अनुसारी करेंगे जो भी हमारा समय है मैंने कारेक्टरम का मिनट सु मिनट प्रोडाम का एजेंडा आज का आपके टेलिग्राम ग्रूप में शेयर किया हुआ है आप सभी वहाँ देख सकते हैं कोई भी कारेक्टरम जदि अपने समय से सुरू होता है समय से अन्त होता है तो उस कारेक्रम की गुनवत्ता बढ़ जाते है उस कारेक्टरम की प्रसंसा की जाती है ये मैं निर्धानी तो नहीं कर सकता लेकिन आप खुद कह सकते हैं इसीज़ को समझ सकते है हर कारेक्रम अपने समय के अनुसार हो, समय के अनुसार खतम हो, तो एक विसेस्ता हो जाती है उसका इक्रम की पास्तब में विजदी कॉलेज ओफ एजुकेशन जुमरित लिया सम्पूर्ण अध्यापक सिक्षा के जितने भी आयाम है वो अपने अंदर समेटे हुए है और उसी कर्री में पहली बार नहीं सगस्कों राश्ट्रिये वेविनार और 24 से 28 सगस्त तक राश्ट्रिये व्याख्यान माला कारिक्रम कायोजन कर रहा है इसमें देश के विविन प्रांतों से विविन प्रतिभागी शिर्कत कर रहा है विविन प्रतिभागी उन्हें अपना रेजिस्ट्रेशन कराया है और इसमें दो राय नहीं है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैंने आग्रह किया है मैंने आप सभी सन्रूत किया हुआ है आप इस कारिक्रम को सुने इस कारिक्रम को देखे हमारे वक्ता को सुने और अपने ग्यान के आयाम को अपने ग्यान के सीमाओं को और नई उचाईओं पर ले जाएं यही इस ग्रिजनी महाविद्याले का इस अपना है इस ग्रिजनी महाविद्याले की अपनी सोच है यह महाविद्याले संपुन राष्ट्रिय पटल पर उभर के सामने आया संद दोजार नौ इस्वीब और तुरुत्तर साल दर साल वा अपने महाविद्याल है एक नई उचाईयों को छोता चला गया आज हम इस महाविद्याले के माध्यम से हम लोग 11 वर्स में प्रवेश कर चुके हैं और इस 11 वर्स की जो उप्लब्ति है वो एक दो नहीं है कही उप्लब्तियां है इसको इस मन्स चे गिनाना बड़ा मुश्किल है प्रन्तु फिर वे या महाविद्याले सिक्षा के चेत्र में अपना एक महात्वपूर्ण स्थान रखता है विनौव आवविश्क विद्याले हजारी वाग से यह मांता प्रव्थ महाविद्याले अपनी करिमा अपनी गौर्व को बढ़ा रहा है दिन प्रति दिन और जैसा कि आप देख पा रहे हैं सुन पा रहे हैं मेरे माध्यम से इस मंच के माध्यम से इस प्लेट्फार्म के माध्यम से जहां से पासओट विद्यार्थी कई सरकारी विद्यालेों में गैर सरकारी विद्याले में अपना सिक्षन कारी कर रहे हैं सफलता पुर्वक सिक्षन कारे कर रहे हैं मिसंद्य यह माविद्याले सिक्षक सिक्षा के शित्र में अपनी सभी प्रकार के अवशक्ताओं को पूरा करने में सक्षम है और जिसका परिणाम यहां है यह माविद्याले आज किसी से भी यह माविद्याले कोई परिच्षा का मोहताज नहीं है मित्रों विजली माविद्याले अपने 11 वर्सों के दौरान ऐसे कई कारिक्रम को कराया है ऐसे कई आयोजनों का साक्षातकार करवाया है जो कहीं ने कहीं राश्ट्री अस्तरपर में भी अपनी एक पहचान दर्ज करा सकने में सफलता प्राप्त किया मित्रों इस महाविद्याले की सबसे बड़ी विश्यस्ता यह है यह महाविद्याले हर साल फरवरी महिने के पहले रविवार को अस्तृ अस्तरपर सिख्शक रोजगार मेले कायोजन करता है आया है कि प्रतीक साल के परवरी महिने के प्रतम रविवार फस्ट संडे ऑप फरवरी एब्री यर को उप्रतीक रविवार को यह मावीदय ले सिक्ष्षक रोजगार मेलक आयुजन प्रता आया है इसमें शैकरों प्रतिभाग्यों ने भाग लिया और शैकरों परतिभागियों ने यहां आकर के विभिन आये हुए मानता अप विद्यालेयों में सिक्षक के तौर पर में जोईन किया और वह आज भी उस इस्कूल में अपना कारी कर रहे हैं और यह महा विद्यालेय सतत प्रत्मशील है यह वह विभिषक रोजगार मेरेयों हर साल करें और इस बंढ़ को इसथ और आजे और खरशुआई परना चाहते हैं जोभी विद्यारती और अध्यापक बनना चाहते हैं उनको यहाँ महाविद्याले एक बड़े प्लेटफॉर्म के माद्यम से सिक्षक बनने का अवसर, सिक्षक बनने का गौरब, सिक्षक बनने का जो एक भात्वपूर्ण सपना होता है, उस सपनों को पूरा कर रहा है. याद रखेगा या माविद्याले हर फरवबरी के प्रथम रविवार को सिक्षक रोजगार मेले का आयोजन करता है. मिसंदे, आज राश्ट्रिय ब्याख्यान माला कि तित्रिय अवसर पर तित्रिय दिवस्ट के मौके पर तित्रिय दिवस्ट के मौके पर आपका पुना मैं हार्दिक अभी नदन करता हूँ, हार्दिक स्वागत करता हूँ. अधरनी सौरब सर सुप्रबाद, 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 सब लोग जूड़ चुके हैं, क्रम सर. जी सर, नए दिन और नए जूज के साथ हम सब इवापुना उपस्ते थे हैं, अपरी व्याख्यान माला में. क्थका हूँ इवाप mirror von प्रफाखियों का बहुत बहुत शागत है, अवाप पुना, हमारी पहलशी व्याख्यान माला में, हमारे भारत homicide के विविन दाज्यों से जुड़ रहे, कि सभी प्रिद्भाग्यों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं मैं प्रोफिसर सौरफ सर्मा जैसा कि जहासर ने बताया अभी हमारे कि हमारा महा विद्धाल है हरवरी महा के पहले रविवार को राश्टी इस्तर पर एक कायरकम का आयोजन करता है रूजगार मेला जिसे हम लोग कहते हैं यह कायरकम प्रतिक राज के लिए है सभी लोग उस कायरकम में आमंत्रित हैं हमेशा हमारे महा विद्धाले की जो अप्लब्दिया है जहासर ने अभी बताई प्रतिक वर्ट्स हमारा महा विद्धाले राश्टी इस्तर पर कोई ना कोई कायरकम करता रहता है आज आ लेगल की अनुसंधान से संबंदित है और जो हमारे आज के मुखिवक्ता हैं सरने बताया जैसा की बिहार के पटना युमिस्टी से जड़े हुए हैं आपके बारे में मैं आगे भी बताऊंगा लें कि आपको जैसा जा सरने भी बताया कि आपका कई वर्सों का अनुबाह सुच्छा के छेत्र में आज हम सभी यहां बस्थेत हैं डॉक्टर खगेंदे सर को सुनने के लिए लगातार हमारे प्रद्वादी जोड़ रहे हमारे माध्यम से आज का कारकम भी निशित तोर पे निर्धारे समय से ही हम लोग भारम करेंगे मैं उन आशा करता हूँ इसलिए दो दिनों की भाति सभी प्रद्वागी कारकम के प्रारम से लेके कारकम के अंत तक जुड़े रहेंगे हमारे साथ इन पांचों दिनों तर नए नए विशों के साथ हम लोग उपस्तित हो रहे हैं नए नए रिसूर्स परसन है उन सभी को आप सब लोग सुनिए अपने ज्यान को बढ़ाईए आप सब जानते हैं कि यह कारकम का प्रारम हम लोग 10.45 से करते हैं अभी प्रद्वागी लगातार जुड़ रहे हमारे साथ करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो ले रगूर को ओरगी सिर शोर भाद आप जूर चुके हैं वागी सारम हमारी अर्वास सुन रहे हैं अ हां सुन रहे हैं सार्य है सूर भाद अब हरर सूर भाद वागी शुच्छ शुकरमार भॉच्छ सुठरु हरे यह सर जोक्रमार वहनों सुहागत है आपका खी कि अज़ा आपका सुठे करते हैं अज़ वागी सर कुछ बुलिये वागी सर शोग करने है शोगिडर आपके सब्दों में तो हमेंसा जादू रहता है सब्सक्राइब अब हम लोग अनलाइन है इसलिए कुछ दाना ठीक नहीं है बस हुँआ नाफ इसलिए बहुत सारे जोब रूड़े हैं बिल्कुर सब जोड़ रहे हैं और ये पांधि जो हमारा महाविद्दार एक दिशान माला का अईवजन किया है निश्वत तौर पे हमारे देश के जो भी विद्वान जन हैं और जो भी हमारे सुधार्थी हैं उनको भ जरूर मिला होगा हम लोग आशा करते हैं कि वो लोग उनकी जो भी अपेक्षाएं हैं जो भी जिग्यासा है हमारे हमारे रिचोर्ज पर सब्सक्राइब पर उनको पूर कर रहे होंगे आज को जैसा कि प्रतिभागन प्रतिभागी अब जानते हैं आज का जो हमारा विशय है वो रिसर्च पाराडाइम्स एंड सोसल रिलेशन्स इन हाईर एजूकेशन तो इसकी बोनका मैं आपको बता हूं आज की विशय के बारे में हलाकि इस पर विस्तार से चर्चा हमारे इस प्रोडाम में आने वाले अगले चरण में की जाएगी सबसे पहली बात आती है पाराडाइम्स की, what is पाराडाइम्स और रिसर्च पाराडाइम्स क्या है का जाता है कि तर्म पाराडाइम्स वाज फास्ट यूज बाई कुहन इन इस वर्क श्रुक्ट्टर अप सांटिटिक रिवलुएशन he defined research paradigms as an integrated cluster of substantive concepts, variables and problems attached with corresponding methodological approaches and tools as a researcher you will be curious to know the answers to your research questions the answers to the research questions can be solved in an informal manner but you will not be able to inform the readers how you conduct the research it is absolutely it is absolutely important for a researcher to provide step-by-step guide to the readers about how the research proceeds and how the researcher got the answers to the research questions as we know that every research should have some characteristics these research characteristics give the research meaning and value unless the researcher follows a well-defined path to conduct the research he could not justify his findings to the readers additionally other researchers cannot replicate the study nor they can learn from it the paradigm provides the researcher a guide to follow throughout the research otherwise students find it difficult to understand research paradigms there are four paradigms of there are four components of research paradigms first ontology second epistemology third methodology and four methods ontology ontology the ontology is the reality of knowledge that exists and that the research wants to seek for each research paradigm there is an ontological view that the researcher seeks through research as honest pluralism idealism dualism dualism materialism are some of the ontological views that one can follow the ontology cannot be reached without knowing the epistemology of research npo science for example the scientists will use a real reality as an ontological view and to know that real reality the scientist will use objectively as an epistemological systems quantitative methods as the methodology and hence the scientist is using positivism as the paradigm to find answers to the research questions reality of real reality is totally an objective way to find answers to the research questions epistemology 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 is the philosophical view to seek the reality it paves the way to find the truth that is ontology epistemology and ontology are are waved together together and none is possible without each other realism rationalism relativism and irrelationalism are some of the epistemology that are out there epistemology and ontology are like nail and hammer none can work without each other if you want to know the reality you should use and epistemology to get the answer in each research paradigm there are some epistemology the researchers can choose one that suits the research and third components are methodology the methodology can be quantitative or qualitative and research methodology is commonly used in social science qualitative research methodology is more common in use for a positivist quantitative research methodology is more suitable and in use in both your science and social science approaches are more common to be used one very important point to be considered here is that once you decide about either on of the ontology epistemology and methodology or the research you are bound to choose the other to form some sophisticated choice the reason being that you cannot apply subjective epistemology to positivism or qualitative methodology to objectively inquiry this also reveals how all three are connected to each other and and combined they form a research paradigm although ontology epistemology and methodology have a relationship with the research paradigm but as a student you should know the difference between all of them you can't call quantitative approaches paradigm it is a methodology or approach to research overall a research paradigm is a world view about conducting research a research paradigm however provides the students an idea to choose methods and research design the research design research paradigm is the one that address what should be the method to follow for the research and not the other way around the other way around the other way around . . . जब भी कोई परशिक्ष्यूं भी यहाता है कि उसमेंसे न कुछ कोई न कोई परशिक्ष्यू की तरफ हप्मि बड़ाशता है और चाहता हैं कि हम सिक्षा के चेत्र में आगे बढ़ें लिजह अनुसंदान करें और इस आशा के साथ, इस मनोदसा के साथ, वो आगे की सिख्षा प्राप्त करने के लिए फिर से एमेट करता है, फिर एदुकेशन में पीजडी करता है, और तमाम तरह की इनुवेटिव रिसर्स जो है, वो करते रहे। With Grammarly, you can find really good, no perfect words that make your writing sharp or explicit or excellent or distinctive. So your message connects. Grammarly, helping you. ships go. सब जानते हैं कि Research की पहली आधार सीरा जबी कोई करने के लिए कि पर सीख्षू आता है, निशन दे, उसके syllabus में all ready research का कई नी कहीं एक, ज़ो कि जो कि मॉनुसंधाने अनुसंधान में भी अपना असम्दान को शे लिए हुए आने वार्ण के विश्य दिखा है और इसी कौशल को समझने के लिए इसी आप्रोच को जानने के लिए आज का इस पर आज बेहत से चल्चा हमारे मोख्य बक्ता डॉक्तर क्रगेंद्र कुमार दीन और मटीन होडी एंड प्रिंस्पल पत्ना ट्रेनिंग कॉलिज पत्ना याज हमसे जोड़ेंगे आप भैरी पुरुवक्त शांती पुरुवक्त अपना आसन जमालें अपना सिटिंग एरे सब्सक्राइब और हम लोग आज पुना नए वक्ता के साथ नए विशाय के साथ जूड़ेंगे झाल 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 के अट जब्सक्राइब पूर्ट गया है वह तुरत जोर रहे हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया है सभी प्रतिभाग्यों को कि करम सथ हमारा या कारिकरम आपने समय के अनुसार ही चलेगा जब लोग जूर चुके हैं लगवद डेर सो लोग जूर चुके हैं और कुछ लोग जूरने के कगारपर में हैं तो कि अपने अस्तर से भी आज के बारे में अपने मित्रों को बताएं क्योंकि आज का विशय है वह काफी महत्पूर्ण है इंपॉर्टेंट है जो भी रिसर्च के शित्र में अपना कि बनाना चाहते हैं कुछ कारी करना चाहते हैं तो उनको आज का विशय काफी सूट करेगा तो निशन्दे आज का विशय रिसर्च से जुड़ा हुआ है और यहां हमारे लिए आप अपके लिए सब के लिए बहुत ही महत्पूर्ण है तो आप अपने अस्तर से भी सभी अपने कॉलेज के प्रिस्च्शों को अपने मित्रों को अपने आसपास जो भी लोग सिख्षा जगत से जुड़े हुए हैं उन सभी को आप यह मैसेज कर दें और बोलें ति समय हो चुका है और कुछी समय के बाद कुछी चणूं के जाएगा अधर निस और अप सर अधर मोहिस सर अभी साहर नहीं जुड़ पाए हैं क्या अच्छा और एक शो पचास परजभागी हमारे साथ जुड़ चुके हैं और हम करकम सुरू होने की दिसा में बढ़ना है बस कुछी समय रह गया है करकम सुरू होने में और हम उसी समय में ही अपने करकम को सुरू करेंगे और मैं बताना चाहूंगा हमारे जो आज के मुख् अच्छा बहुत स्वागत है सब्सक्राइब बहुत स्वागत है आप अधर एक अधर है करेंगे तो तीन मिनट का से रहा गया है और लगभग तीज के आसवास प्रतिभागी यूटूब चैनल के माद्यम से जुड़े हुए हैं सर साथियों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हमारे इस कारिक्रम के आज के विशाय के जो मुख्य बश्ता है डॉक्टर प्रगेंद्र कुमार वो जूड़ चुके हैं और आज का जो विशाय है जैसा कि मैं पहले से भी आपको अबद करा चुका हूं और पुना एक बार मैं फिर से इसको रिमाइंड करा दे रहा हूं आज का विशाय है रिसेर्च पाराडाइम्स और इस विशाय पर अपनी बात को रखने के लिए हमारे मुख्वक्ता इस चैनल के माध्यम से जुड़ चुके हैं बस आप लोग देरी ना करें और तुरत समय के साथ जुड़ें 10.45 में ये कारिक्रम स्टार्ट हो जाएगा दस चालिस हमारा कंप्यूटर दस चालिस बता रहा है कि सरम पांच मिनिट अभी है हमारे पास समय है पांच मिनिट पांच मिनिट के बाद हम कुछ ये कारिक्रम आपचारिक्तावस और मैल्टीज के साथ जो भी हमारी चीजें होती है प्रारम विक वह साथ भी चीजों को कर करने के उपरांते कारिक्टरम स्टार्ट हो जाएगा सुरुवार्ट की जाएगी आज विसंदे इस ओनलाइन नेशनल लेक्चर सिरीज का तृतिय दिवस के आपसर पर आपसर भी प्रतिभागी और मीडिया करणी बहुत सारी लोग जुड़े हुए हैं तमाम भारत के विभिन प्रांतों से जुड़े हुए हैं और नके बल एक स्टूडेंट्स नहीं वह के बलकि बहुत सारे असिस्टेन्ट प्रोफेसर सब्सक्राइब करना चाहिए और इसी का इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से इतने लोगों को जोड़ पा रहे हैं तो यह माध्यम हमें एक अपर्चुनिटी भी दिया है जिसके माध्यम से हम सैक्रो लोगों को जोड़ पा रहे हैं और इसको कहने में कोई आपती नहीं है कि इस प्रकार के पेंडेमिक जो हमारा जो आज चलना है वेस्विक महमारी उसने हमें एक अवसर भी दिया है ताकि हम भारत के विविन लोगों के साथ एक मंचपर में सब को देख सकें सब को सुन सकें और सब को एक जगाए कत्रित कर सकें या एक अगे भी घृजणी महमारी जाले के तरफ से एक से प्रोग्राम हम लोग करेंगे ऑनलाइन के माध्यम से और जब ये महमारी हतम हो जाएगी निशन्दे हम लोग फिर से एक नई शुरुवात करेंगे और इसके लिए हम लोग कटिबद्ध है प्रतिबद्ध है हमारा महाविद्याल है जैसा कि मैंने आपको बताया हर साल रोजगार मिला सिक्षक रोजगार मिला का आयोजन करता आ रहा है और यहाँ आयोजन जैसा कि मैंने आपको बताया का कुछ दिर पहले यहाँ आयोजन हर साल के फरवरी महिने के पहले रविवार को कंड़क्ट कराया जाता है और आप चाहें तो तारिक नोट कर लीजिए 2021 में फरवरी महिने का जो रविवार है वो साथ तारिक को है यानि कि साथ फरवरी 2021 को साथ फरवरी 2021 को अगला सिख्षक रोजगार मेला आयूजित कराया जाएगा आप तमाम जुड़े हुए जितने भी पर दिवागी गण है आप चाहें तो उस सिख्षक रोजगार मेला में साथ परवरी 2020 रविवार को आप इस कॉलेज में आकर के दिविन जो स्कूल आते हैं यहां पर में सीवी एसी एक्टेरी स्कूल सिख्षकों को प्लेस्मेंट देने के लिए करीबन 40 से 45 स्कूल का जमावड़ा इस महाविद्याले के प्रांगर में होता है और उनके अपने इ करते हैं और हर साल सेक्टों लोगों को विजली महाविद्याले के प्रांगर में सिख्षक रोजगार के मांसे रोजगार होता है यह हमारे लिए नहीं हमारे लिए ही नहीं बलकि इस राष्टर के लिए एक लौरप कशन है कि कोडर्मा जिले में महर्सी कर्दम रिशी के यह बहुत चोटा सा जगा है जब आप कभी आएंगे तो आप देखेंगे यहां जो मुखी सहर है वो जुम्रीत लिया है कम आवादी जनसंख्यान लीवे सहर है और इसी सहर में एक जगा क्रिजली महाविद्याले भी अवस्थित है और इस जगा से सैक्रों लोगों को रु और शिक्षा के जगत में जो अपनी नई उचाईयों को छोने की जो एक तमन्ना है एक जो लक्ष जो है उसको लेकर कि हमाविद्याले अपना कारिकर रहा है मित्रों जैसा कि आप देख पा रहे हैं 10.45 एकदम एडजेक्ट 10.45 हो चुका है मैं अपने आधरनी इस कारिक्रम की जो ओर्ग्नाइजिंग चेयर है और हमारे कॉलिज की जो प्राचारिया है डॉक्टर संजीता कुमारी मैं आप से अग्रा करूंगा अन्रोद करूंगा आपने इजाज़त रहे है कि आज के हम कारिक्रम को स्टार्ट कर सकते है बिलकुल बिलकुल सर जासर शुरू किया ज जी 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 ओकी शुरू करें कि अग्यों कि सर्वे भबंतु सुखिना सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्राणी पश्चनतु मा कस्षित दुख भाग भवेद आये मित्रों जैसा कि मैंने आप सभी को बताया है कि समय हो चुका है और हम हर दिन अपने कारिक्रम की शुरूवात मासर शुति की आराधुना करके करते हैं आये हम लोग मासर शुति की वंद्रना को सुने और उसके पस्षा यहां कारिक्रम प्राणा होगा या कुंदेंदु तुशारहारधवला या शुप्रवस्त्रापृता या वीणावरदंडमंडितकरा या शुपेत पर्मासना या प्रम्हाचुत शंकरप्रभृति भी देवैस्दावंदिता सामां पातु सरस्वती भगवती निश्येश जाड्या पाहा शुक्लाम ब्रम्ह विचार सार परमाम आत्याम जगत्व्यापिनिम् वीणा पुस्तक धारिणिम् अभयदां जाड्यां धकारा पहां हस्ते स्थाटि कमालिकाउं विदधतिम् पत्मासने संस्थिताम् वंदेताम् परमेश्वरिम् भगवतिम् बुद्धी प्रदाउं शारदाम् कि यादेवी सर्व खुतेशो विद्यारूपयन संस्थितार् नमस्थस्य को आगे बढ़ाते ख्याएं कारें आज के मुठभतार्ताज già- volunte-linespada- के सम्मान में उनके स्वागत के लिए मैं अपने आधरनी प्रिसकल में हम संदूद पुरोंगा कुने इपुके देकर के सम्मानिक करें आधरनी प्रिसकल वेल्कम तो गुजली बॉजली बॉजफ एडिकेशन सर्थ थाइंक ये सो मच सर्थ हलो Hello Hello Sir, go unmute Unmute Sir, welcome sir Thank you so much sir Thank you very much ma'am तो ग में बी होज धन्या बाद ज्य को यूदू वर्म इस पांच दिवस्य ओन्लाइन लेक्टर सरीच के तृतिय वख्यान के विद्वान वक्ता डॉक्टर खागेंद्र कुमार, फॉर्मर दीन, होडी और प्रिंसिपल पत्ना ट्रेनिंग कॉलेज पत्ना बिहार सबी प्रधिबागेंद्र जिसमें प्रचार्या, विभागा ध्यक्ष, संकाईया ध्यक्ष, व्यक्ष्यता गर्ण, शोदार्ती, शुद्षार्ती, एवम अन्या कारेक्रम के संयोजक, सरसंयोजक, आयोजन angef retained के सदसेगर्ण, महाविद्याले परिवार के सदसेगर्ण वे सभी जो प्रतियक्ष एवं परोक्षय रूप से इस कारेक्रम से जुड़े हैं मीडिया के प्रतिनी धी, महाविद्याले, पडिवार की ओर से आप सब का बहुत बहुत सोगयत और बहुत बहुत अभिनातन है। पांच दिवसियों ओनलाइन व्यख्यान माला के दो व्यख्यान के सफल आयोजन के बाद आज तृत्य व्यख्यान जिसका विए सर्च पारडाइम्स और सोशल रिलिशन्स इन हाईर एडुकेशन पर विद्वान और अनुभवी वक्ता डॉक्टर खागेंदर कुमार सर को हम लोग सुनेंगे सर के पारे में यह जानकादी देते में काफी खुशी का अनुभव कर रही हूँ कि सर हमारे गुरू है और मेरे और मेरे संस्था के लिए स्वभागे की बात है कि आज सर हमारे साथ जुड़े है मेरी हमेशा से एक इक्षा थी कि सर हमारे संस्था के कारिकरम में भाग ले और हमें सम्भूधीत करे आज वो और सर आ गया है सर ने मेरे निवेगन को तुरंट स्विकार किया क्योंकि सर की व्यस्तता को मैं जान रही हूँ इस कॉबिट के वर्चुल दोर में सर ने विभीन विश्विद्यालों में लगबग पच्चास से ज्यादा लेक्चर डिलिवर किया है लगतार व्यस्तता के बाबजूत मेरे आगरव को तुरंट स्विकार किया इसके लिए मैं संपोड महाविद्याले परिवार की ओर से आपका बहुत-बहुत अभीन दन बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ सर का विख्यान आज रिसर्च पाडाइम और सोसल रिलेशन सीन हायर एजुकेशन पर सर हमारा मार्क दर्शन करेंगे एक बार पुना सर आपका बहुत-बहुत स्वागत और बहुत-बहुत अभीन दन मैं स्वागत करती हूँ दूर दरा से जुड़े उन्तमान प्रतिभाग्यों का जिन में कई महाविद्यालेयों के प्रचारियगर्ण, संकाय अध्यक्ष, विवागर्यक्ष, अध्यापगर्ण, शोधारती, स्रिक्षण दुड़े हैं यह महाविद्याले परिवार आप सबों का बहुत-बहुत स्वागत बहुत-बहुत अभीन दन मैं स्वागत करती हूँ प्रचली कॉलेज अध्यकेशन के निदिशक द्वाय स्री अविनास कुमार सेथ और स्री मनीश कपसे सर्णा इनके नार्दशन और स्रीयोग के बिना यह आयोजन सम्हा नहीं था आप दोनों कर बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-ब स्वागत करता है धन्यवाद अपने हमारे मुख्यवक्ता को का भी नाम लिया और मैं सभी परतिवागी गन से पता दू कि हमारे जो मुख्यवक्ता है हमारी प्रिंस्पल मैं के गुरू विदा चुके हैं और हमारी यह कहते हुए काफी हमें गौरव का एसास हो रहा है तो आईए हम लोग कारिकरम को करता हूं कि वह आज के विशाय के संदर्व में अपनी बात को रखें एक बोहिं का बनाएं बताएं अधर निये मोहित तिवारी से थैंक यू जासर एवाम गुड मॉनिंग तो वाननाल प्रिजंट वर्जूम अपने यूटूब प्लेफॉर्पॉर्वर्वर्वर्वर्व औस हमें लओ एफमन् gagn में ऊष्म cor NOेिध यूजर्वर्व कमरे शचित अर्बट सांधिताय कुमरे क्size तुमरेभी ूऴर्वर्व निख तानी नए्ट हर रहाम यू वरम गईंगरी शूबतिफिंग्टक्री से जासरे बोटे कित एवाने सार्श प्रीट अस्वेृर्वर् whatever type of educational research it might be the goal is to generate that knowledge that describes predict improve and also explains a process or practice related to human behavior or an educational phenomena all researchers work within the framework of paradigm every discipline has its own philosophy for example in disciplines like physics and chemistry the philosophy is relatively easy to keep the conditions under control during experiments while in disciplines like sociology psychology education the philosophy is very difficult to decide method for measuring the experimental outcome in an objective way so it is very in current scenario and definitely our resource person will discuss in detail about research paradigm and social relations in higher education thank you over to japan thank you very much thank you जैसा कि आज का जो हमारा विशय है, उस विशय की चडचा करने के लिए हमारे मुख्य वक्ता, डॉक्टर खरगेंथ कुमारत सर् हमारे साथ उपस्तित हैं, मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सर्, आपके बारे में हमारे जहार सर्ने मैडम ने बता दिया है कि हमारे प्र इससे पूर भी आप दिल्ली विश्विध्यारे में भी आप सिख्छन कार किया है, आप सिख्छा के छेत में कई वर्सों का अन्भाव भी है, सर के पास, आपके राष्टी, अंतराष्टी, कई लेखों का प्रकासन भी हुआ है, मैं बताना चाहूंगा सर के बारे में, सर न बाद, अंडरस्टेंडिंग प्यूपल साइंस मुवमेंट है, मैं बताना चाहूंगा, सर के द्वारा, बिहार में सिख्छत के सो वर्ट्स भी एक पुस्तक लिखी गई है, सर ने कई पुस्तकों को लिखा है, सर ने कई जैसे मैंने आपको बताया, सर ने कई संस्थाओं में अपने विचारों को दिया है, और आज हम सभी इस माध्यम से जुड़े हुए हैं, और सर के विचारों को सुनेंगे, और आज का जो विशय है, उसके बारे में हम ज्यानवार्दन करेंगे, हम सभी लोग, मैं बहुत-बहुत एक पुना सौगत करता हूं, सर का घिजदी पर के बारे में पहां, अब मैं इस कारिकरम को विदिवत तरीके से आज का जो हमारा वैक्षान है, आज का जो हमारा लेक्षियर है, इस विशय पर में विस्तार से अपनी बात रखने के लिए, आज के मुख्य वक्ता को मैं मंतित करता हूं, आदरनीय माननीय दॉक्टर करता हूं, खगंज रखने हमारा विवक्ता के खायए है तरीके से लिए बात करता हूं, जा वी थी मैं अपने से वेबिंगेर बात का प्रिशज के आप्तर खगंए हूं, इस वेबिंगेर को एखुट्टर झावित बात गौने खगंटेंछ। आप्पटि घेए था एंड् खाजने ल्डवार्डाने सेक्रेटरी, जाजी और अजुक्ष यार अवदादी है और अजची टायजिते है तो अजू जड़ कोड़्या कराज अज वेधने भी खाज़ अजू अवेधने- लेक्षटरी इस भी महद on a very relevant issue, relevant topic, that is research paradigms and social relations in higher education. In fact, I wanted to make it very clear. Most of you have some idea of research, research methods, and approaches in research, paradigms of research. In fact, I am not going to discuss any of these per se. It means I am not going to talk what is about the method and what is about the approach. The main issue of my discussion is that it is the relation of social relations in higher education that is created by research. The knowledge we create, knowledge, that knowledge is how far related to the society. What kind of relations exist between the various members of a particular issue or phenomenon you have taken into consideration? Actually wanted to discuss these relations in light of epistemology or ontology, whether the knowledge collected is valid or whether what is the reality of the knowledge that has been collected? If it is, is it that that knowledge is for some other purpose, then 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 exploring the issue or we can say the of the actors of the research, actors of a particular phenomena under consideration or particular topic or issue or problem you have taken into consideration. The actors involved in that, how they are related? Whether a researcher manoeuvres the environment or not. Or, or they, they, they have certain interlinking with the issue or not. Or just they collect data as it is, it is, it is created by external stimuli or environment. So, these are some of the issues which, uh, I would be taking, uh, today in this discussion. Instead of, uh, discussing the methodology per se, uh, we can say that there is a conflict or there is a fundamental contradiction in terms of scope and status of higher education. What is the scope of higher education? Higher education has a major responsibility to preserve, extend, and apply the body of knowledge. This is the basic scope. And this body of knowledge of higher education, this is created in higher education institutions, colleges and universities. But you know that there is a little control of the people of the higher education over this knowledge. Or you can say, these, these domain of knowledge, this body of knowledge, reaches higher community in less, lesser proportion. It goes elsewhere. It is controlled by, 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 by other segments of society, dominant segment of society, rather than by the researchers or actors of the higher education. Now, uh, you know that inquiry in teacher education, sorry, inquiry in higher education, teacher education also is a part of higher education, so it is equally applicable. Inquiry in higher education, as you know that, it is too technocratic, too narrow, too specialized. It is too inwardly focused and it is irrelevant to public policy and social practices. What comes out of the university, the knowledge, what we create, it doesn't appear to be relevant to the public policy and social practices. So what are the purpose of, uh, higher education, uh, research? It is very important to, uh, uh, to, to look into the purpose. Now, here there are two questions. Is the main purpose of higher education research is to inform organizational and managerial elites about social dynamics of higher education? whether purpose is to inform the elites, managers of the higher institutions, or those who, who administrative and other control over the higher education. So its main purpose is to, to, to create knowledge about the social dynamics of higher education for them. And other question is that, is the main purpose is to contribute to society's knowledge itself and its processes. Whether purpose is to evolve knowledge for the elites or purpose is to, to explore into the situation, explore into the, into, into the problems and find out the solution for the sake of the contribution in the body of knowledge or to explore the processes of, uh, of higher education. And these processes in real sense, how they operate, how, uh, higher education functions, what is their relations to the actors of society or to various segments related to the higher education, whether this is the purpose or purpose is directed towards benefiting the organizers. If organizers find something wrong with the, with the, with the higher education, education, whether purpose is to find out certain solutions for that solution, so that they can manage that situation. Now, Now, uh, you know that, uh, that higher education research is either in higher education research, either we, uh, critically discuss the higher education itself or employ research methodologies that open base into how higher education institutions can be more responsive to human interest. So it's basic thing, whether our research is responsive to the human interest or not. So these are the purposes of the higher education, which must be taken into account. Now, uh, the analysis of higher education researches in India and elsewhere, Uh, so that the policy makers and administrators do not appear to be interested in applying the body of knowledge about higher education to existing problems. What we create? The policy makers and administrators are not interested. They have their own friend of mind or they think they have some special knowledge through which they can make policies or they can control the higher education institutions or solve the problems. The researches conducted in the university finds little application in managing the things by these people. And it is an issue of great concerns. And that needs to be answered. What we create? You put a lot of efforts in, in, in conducting research. And that result is of no value for the policy makers or from the administrators. And it has been, uh, it has been studied that majority of the analysis. So the majority of knowledge that remain in the thesis or in the papers itself, is, uh, they are not used. Now, uh, you know, that there are two main types of, uh, two paradigms, two, two basic paradigms of higher education research. Or you can say, uh, uh, there are two, uh, main types of higher education research. One is positivistic and other is interpretive. But both fail, fail, uh, but both fail to put themselves on higher education in socio-historical context. We have two very important paradigms, or we can say, uh, that established, established methodologies or approaches that is called paradigm. That is one is positivist and another is interpretive. Now, these two, you know about that political, positivist and interpretive, interpretivist. But these two, I'd be talking, uh, something more about these two paradigms in the course of time. But these two, or you can say that even both the paradigms, they are unable to put themselves, methodologies, themselves, or higher education in social context, social historical context. They are inwardly, they see the problem in isolation. They don't work on macro level. How it is related to the social historical context, that contexts are not taken into consideration. So it's the first thing. And another really critical dimensions of social thought and practice do not constitute priorities of discourse or debate about social relations in higher education. Now, uh, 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 we can talk of, uh, uh, about positivism, its assumptions and what you call implications of positivism. You know that, here is a slide for you, yeah, there are two assumptions, reality in case of positivist, reality is external and objective knowledge based on observation. in positivism, research is neutral and knowledge is objective. Researcher is not biased, not subjective and knowledge created by the scientific method that is objective. And reality is external, it is external thing. There are some external forces that control the reality and its implications, you know, it is independent, it is value free. It is causal, cause-effect relation is there. It is hypothetical deductive. You know that, you know the scientific method which generally you apply. When you identify a problem, then you hypothesize and for that, in order to test that hypothesis, you collect data and finally reduce something. So, this is hypothetical deductive and reduction. Finally, that whole problem is, the whole answer is reduced into few lines and we can generalize. So, basically, you know that this is the implications of this positivism. Now, see the theoretical perspectives of positivism. Because, what I wanted to discuss, the important part of this discussion will come later. And before that, I wanted to make, at least, some basis. So, that you can understand the both paradigms, dominant paradigms, which would be critically analyzed in the later part of this talk. You know that positivism. You know that positivism consists of what is available to, in positivism, reality is what is called, what is available to senses. It means you can smell, you can see, you can touch. And this is the basis of data collection. An inquiry, inquiry should be based upon scientific observation. You know that natural and human sciences. You know that natural and human sciences, say the common logical and methodological principles, dealing with facts and not with values. As in case of natural sciences. Natural sciences, we deal with what we call facts. Value is not there. So, this positivist has been derived from that natural sciences method. And here, value has no place. You know that any social context will have its value. The operation of higher education. The operation of higher education in any context will definitely take some values. Without values, there can't be any higher education. But while projectivists work. But while projectivists work, they work in the frame of natural sciences and they wanted to explore facts. Value is not considered over yet. And you know that the last point you can see. Ideas only deserve their incorporation into knowledge. They can be put to test of empirical experiences. Your ability is empirical. Your hypothesis can be tested. Or whatever ideas you are having, that can be put to empirical experience. Now, this another dominant paradigm that is interpreted against and under this comes phenomenology or symbolic interactionism. As the name itself says, there is a symbol and people interact with the symbol. And after interaction, they can give various descriptions of that symbol. Here it is not that there is only one fact. A symbol or a phenomenon can be described in various ways. Those who are concerned or those who have seen or those who have experienced of that phenomenon. Suppose I show you a picture. Suppose I show you a picture. Now, when I ask about that picture separately from the individuals, they will give different explanation about that picture. Somebody says this picture says this. Another will say we can see something else in that picture. So, here's a symbol. So, here's a symbol. Individuals interact with the symbol and their interpretations might vary. So, this rejects the notion of absolute facts and world is socially created. This world is socially created. It is not that it behaves as an object. And here focuses on meaning. Focus is not on fact but it is on meaning. How a particular phenomenon is seen by the people. Now, now the theoretical perspective. As you write now, discuss the theoretical perspective of positivism. So, here is some theoretical perspectives of inter-criticism. The world is socially constructed as I told you. Observer is a party to what is being observed. Science is driven by human interest. Science cannot be seen as a very objective phenomenon. Science is driven by human interest. Science is driven by human interest. I can give you an example. You might have read a newspaper about various researches about a particular oil. Suppose mustard oil. Some research says that mustard oil is harmful for the health. Harmful for the heart or leads to heartbeams. Another research says that mustard oil is very useful for the heart and health. Now, if science is objective. Now, if science is objective, then how it can happen? One research says it is useful. Another research says it is not useful. So, mind it, science is driven by human interest. If you go to the postmodern thinkers. If you go to the postmodern thinkers, they explain in very clear terms. Explanation of science. Explanation of science depends upon the interest of the people. And last is the focus on meaning as I told it, trying to understand what is happening and construct theories from the data. From the data inductively, we construct theories, use multiple methods to establish different views of the phenomenon. In phenomenology or in cryptidism, we have different ways to work. There are different methods. So, here, as I already told you, we are not going to discuss methods. But we are going to discuss, we are going to make a critical discussion on the methods. And finally, wanted to, wanted to, wanted to, wanted to bring to your notice that, that, that what is, what should be there in research? How it should be perceived? How it should be perceived? Or should, should be, how the approach should be molded in the right direction? And things like that. Now, slowly we are coming to the point which I wanted to raise in this discussion. Now, I will try to see these two dominant paradigms about which I discussed over here. It is either phenomenology or that is, you call interpretivism or projectivism. We wanted to see both from the epistemological and ontological point of view. You know that? I would like to make, say, a few points about ontology and epistemology. You all know about that, but just to remind. In epistemology, we wanted to know what information counts valid knowledge. The knowledge we gain from research, whether it is valid or not. Or we will discuss the knowledge, its justification, rationality of beliefs and various related issues. And in case of ontology, ontology means this study is what, what exists. Describe structure of reality or the study of being. What is the reality of the knowledge? How they are related to each other? Many actors work in a particular, when we take particular phenomenon into consideration, many actors are there. And how they are interrelated? And it also discusses many challenging questions about reality construction in mind of the observer. And describe the relationship hierarchy. In higher education, there is a hierarchy exists. There is a hierarchy. So the relationship between the hierarchy, that hierarchical relationship explains. And in light of these two philosophies, two philosophical expositions, either this epistemology and ontology, we will try to discuss the dominant paradigm. Now epistemological criticism is based on the concept of society as a substance, not as a subject. When we conduct research in higher education, we see the society as a substance, not as a subject. Substance means, substance can be defined as a matter with uniform properties, like material sciences, you know matter. This mobile is a matter. And subject can be defined as a matter. And subject can be defined as person or circumstances, giving rise to specific feeling and responses or action. So first thing is that, the epistemological criticism, epistemology deals with what is valid knowledge. This is a concept of society as a subject. This is a concept of society as a substance, not as a subject. We in research are habituated to see the society or our methods, the dominant methods we use that see society as a substance, not as a subject. And the existing dominant methods of higher education. And the existing dominant methods of higher education research emphasize that a view of people is taken as passive receptacles of external stimuli in the social relations, not as reflective and active producers of their environment. We are the passive receptacles. We are the passive receptacles of people from whom you contact, you acquire, you get information. जो कि जो एक्स्टरनल स्टिमुलियन सोसल रिलेशन्स जो बाई उद्वीमपन है और उनका जो प्रभाव सोसल रिलेशन्स पर है उसको जमा करने के लिए निस्क्रिय पात्र है we don't here consider the people as a reflective and active producers of their environment we don't consider that there is these these people or these subjects through which you you get information they act upon the environment they are the active producers of their environment it is not that we think that they are in environment and external stimuli that that control the environment and human being is thus just a receptacle that just that information is contained by that human being higher education research gathers knowledge that is human reality is an inert reality as an inert thing the main aim of higher education is to find ways for managing or fixing numerous conflicts and contradictions in social organization of higher education or higher learning by policy planners and administration i have earlier also told you i told you earlier too that may now for higher education search is find uh that ways to manage or ways to fix conflicts and contradiction into the social organization social organization of higher the culture of higher education and human being is to find the good that the so that we have to have the same fun to go in and they do that as we think that if we have a इसको कैसे फिक्स किया जाएगा यह कैसे इसको मैंनेज किया जाएगा इस पर वो जादा फोकस करते हैं और बेस्टिकली वो फोकस जो है वो झाल trading लो क्यांत्र किया हिवान्सै ऑिने चार सव्चिक घम बेसे लिडिडवी आएगा सब्केष्य आएगाई paralysis ऑली संस्टिक आएगाई क्से बैंने हिए ए स्वांड टेलужिते हिवानित क्यां थसक्क्या 10 प्रीदक शरिए they feel, they interact with the environment and they are the active, they are actors. So this interaction is not tapped and that interaction will create the domain of knowledge. That may be useful for us, for any of us. It is not that there is a set path, there is a student politics or there is a disturbance of the institutions and how to manage the disturbance. First thing is that, why this disturbance? Why the people are operating in the environment that has created this environment? That operation, nature of that conflict, that conflict is a valid thing. That conflict is a consequence of the relation, which is the need for the university or the need for the higher education. And the students, what is the relationship between them? How is that relationship? With that relationship, this conflict is not managed. So, the relationship between the environment and the relationship between the environment, we see how to manage the disturbance and how to manage the disturbance. We focus more on that. So, these are the some epistemological issues that must be addressed when you work in higher education, when you tackle higher education, when you conduct higher education research or research on higher education or issues of the higher education. The other thing is that, what is the ontological concept of the majority of researches in higher education is that, now come to the ontological concept. Social relations within institutions are externally transformed by scientific, policy and managerial elements, who possess special knowledge about the social reality of higher education, existing hierarchies. Now, the social relations within the institutions are transformed. We said that, if there is no conflict, if there is no conflict, there is no conflict between the two parties, which are the characters, the different hierarchy of people to operate in the environment. में किस तरह ऑपरेट करते हैं यह नहीं हो करके यह सोचल रेलेशन्स जो है संस्था के अंदर का जो समाजिक संबंध है वो बाहर से तय होता है वो बाहर के फोर्स से ट्रांस्फरम होता है और यह फोर्स कौन है यह साइन्टिफिक पॉलिसी एंड मैनेजरियल एलिप्स जिनका की इनवर्सिटी में वर्चस्व है जिन जो ताकत है जो इनवर्सिटी को ट्रांस्फरम करने की का माद्दा रखते हैं और ऐसा लगता है इस तरह का विश्वास करा जाता है कि वो इस्पेसल नॉलिज़ पर इसके बारे में उनके पास तो यह जो है कि रियलिटी आफ नॉलिज़ कर देखना है वह ए उनके पास क्या है यह कैसे हो सकता है कि किसी खास समू के पास इस्प्रेसल नॉलेज है जो दूसरे के पास नहीं क्योंकि नॉलेज या तो पजेटिविस तरीके से आप निकालते हैं या फिर आप तरीके से लिकालते हैं एक अब्जेक्टिव है दुसरा सब्जेक्टिव है तो ऐसा तो नहीं है यह सब्जेक्टिव नॉलेज है उसमें कुछी लोगं का वरेटास है थसक खौस्णी नॉलेज़ टौस में छोडेटबू अचे लोगंचने मॉलेज एैप लगंगा एग चाही लोगंषी लेभड भीप्टिव क्षिव अच्छिव का जग्टिव का रुकूलर है मेनजर्स इसकोर्स तो है र bizarre education मेस शुद भी scientifically generated knowledge till we know English aap create करते है वो ते हयु scientifically knowledge generated knowledge. We use some scientific method. आप scientific method का प्रयोग करते है आए उस से knowledge तरएप लिए नॉलजच जनरेट इन्स्टूमेंट उसकॉलंडे आप तो आपको नॉलज़ क्रियेट करते जो भी इंस्टूमेंट आपका है वह इनवस्टी की मधद करता है अब देक है कşekkür स्टूमें openspake STEP कि करता ने मदद करता है इंवस्टी की अगर उस विद्याले में सभी बच्चे या किसी लेबल पर सभी स्टुडेंट्स एटी परसंट या उससे अधिक मात्स लागर के पास कर जाते हैं तो कॉलिटी इंस्टुशन है। दोनों के बीच जो कुछ आप पढ़ते हैं उसमें भी बहुत सारे प्राब्लम्स हो सकते हैं। वो भी हो सकता है कि जो जो सोशल रुलेसंस से जो डिफरेंट काइंड आप सोशल रुलेसंस उसमें जितने भी एक्टर्स हैं सभी सभी के सामती या सभी के बात्षित से इमर्ज नहीं किया हो लेकिन तब भी जो भी आपके थेरिये सपोस्ट जॉइफुल लर्मिंग या आप कहते हैं कि एद्र नहीं होगा या फिर अगर क्रेटी नहीं है तो फिर वह क्वालिटी कैसे थो जो नहीं हमारी पॉलिसी उस पॉलिसी के जो नियामक है वे समझते हैं हुसी समझ के हिसाब से आप अब देखे बात आती है कि जो अभी तक हमने देखा है तो जो अब यह अपनिये अप्रोच इसको आप जानते हम जानते हैं जो हमारे डॉमिनेंट अप्रोच है जो मैं था पड़ते हैं उसकी दो बाते मुख्य है social inquiry that seeks to establish an identity between thought and object. हम thought, विचारों और अब्जेक्ट के बिचमे एक परिचे तजार करते हैं. identity between the two. subject को में लेते हैं, thought and object. जब हम positivist view को लेते हैं, everything is taken as an object. क्योंकि यह तो scientific, यह तो physical science के तरह behave करता है, there is a set of rules and we come to certain conclusion. knowledge is quite objective, researcher is neutral. और दूसरा है, कि goal of inquiry into higher education, external transformation in social relations. और एक्स्टर्नल ट्रांस्फॉर्मेशन है. वो बाई यह रूप से परिवर्तन करना institution की. यह हमारा goal है. कोई भी research हम करते हैं higher education, हम सला देते हैं, suggestions देते हैं, in light of the findings. जो हमको finding मिलता है, उसके life में हम सला देते हैं, की इस तरह से change किया जा सकता है. तो यह जो है, inquiry जो हमारा higher education में है, वो external transformation है of social relations values. हमारा जो social relations है, social relations means यहां पर विश्विद्याले या higher education संस्थानों के बीच में यह समाजिक संबंद है, उसका जो बदलाओ है, उसके बदलाओ पर हम जो है focus करते हैं और इस बदलाओ का अधार कौन होता है, वो elites होते हैं, वो administrators हैं, वो management है या फिर जो भी आप elites समझते हैं, जो कि किसी decision को influence करने की सबस्यारा ताकत रखता है. लेकिन अगर हम human freedom की बाद करें, philosophy of liberation की बाद करें, that can be understood as self-conscious self-determination. And human freedom is the goal of inquiry into social relations and their knowledge process. basic goal of inquiry का क्या है, that is human freedom. That is the basic goal. जो inquiry into social relations and their knowledge process जो है, इसका जो basic goal है, that is human freedom. To create a situation where human freedom will exist. This is the basic goal. So, duty inquiry करते हैं, social relations जा नॉलेज़ प्रोसेशेस में, उसका जो मूल आधार क्या है या उसकी मूल परिनती क्या है, आधार और परिनती जोनों है कि वह, that is individual freedom. और human freedom अभी new education policy आई है आपने देखा हो उसमें जो students आउसका freedom की बाद है तो यह मैंने कहा रहा हूँ यह policy जो है यह जो discussion को उसको रख के बनाई गई है नहीं उसमें भी वो सारे सारे जो किये जा सकते हैं जो की हमारे में लेकिन बात यह है कि जब आप research conduct करते हैं research conduct का conduction का goal क्या है what is the basic goal what we will explore in the process exploration का जो basic purpose है that is human freedom जो आपके दो form of basic research है जो दो paradigm है एक पोजेटिविस्ट है दूसरा जो interpretive है एक जो है कि structure and patterns पर focus करता है दूसरा जो meaning, social meaning या process और dynamics पर function करता है और एक quantitative है दूसरा qualitative है अब जानते है पोजेटिविस्ट मेथड जो है basically quantitative अगर आप एक experimental research कर रहे हैं और experimental research में कोई statistics लगा करके आपने बता दिया है this method is effective तो we get a quantitative result in tea test का या फिर जो किसी और test का प्रियोग करते हैं या analysis of variance का इस्तिमाल करते हैं और हम यह बताते हैं कि नहीं यह देखें this method is more effective इसका reason बताते हैं कि इसका mean जादा है तो वो quantitative दूसरा है कि हम किसी institution का process review करते हैं किस तरह काम करता है तो जाएरे इसके actors से हम समझते हैं इसके actors से हम data collection करते हैं और finally हम किसी meaning पर पहुंचते हैं यह process इस तरह है अब यह जो meaning है जो की phenomenology symbolic interactionism देता है और जो की quantitative result जो की हमको positivist देता है जिसको हम scientific method of inquiry modern scientific method of inquiry कहते हैं जो हम normally interpretive criticism है या qualitative method है जो गुनात्मत है या संख्यात्मत है दोनों उनके पास जो ज्यान है वो इस तरह समझते हैं कि जो कुछ समाज में हो रहा है उनकी उनका जो है वो इक तरह से क्याता है उसको निस्क्रीप पात्र है सब कुछ वह जमा हो रहा है और उसके बारें बताते हैं यह ऐसा हुआ वैसा हुआ इस तरह हुआ लेकिन उनका एंवालमेंट में कित्मा वह क्या एंवालमेंट को मैनिवर कर पाते हैं उनकी वज़से इंवालमेंट में को चेंज हुआ है उनका पर लेशन दूसरे सेगमेंट के साथ कैसा था यह कहीं ही दिखता है और अगर दिखता भी यह कहीं वो डॉमिनेंट मोर्ट यह दोनों जो परेडाइम्स है उसमें रिसर्चर क्या करता है सोशल वर्ल्ड का पता करता है इस और दुनिया के बारे में पता करता है दोनों इस बात पर फोकॉस करता है आख हो डुमिन्सरकर नोज अबाएट सोशल वर् ! यह रिसर्च यही जह कम पता कर्म सेट यह Theoretical and Methodological Options for Research on Higher Education. उनका काम जो है, उनकी जो, उनके जो, ये दोना मेथड़ जो है, जिसके तुरू वो काम करते हैं, वो रिसर्च करने की जो उनकी, रिसर्च करने का जो उनका ठाथिका है, या पूरे रिसर्च की जो उनकी समझ है, वो बेसिकली दो बातों पर निर्वर करते हैं, कि डिफेर्ट थिरी जानते हैं, दोसरा क्या है, कि methodological options की दो options आपके पास है कॉजेटिविस्ट और इंटर्पेटिव और इसके बारे में जानते हैं क्वालिटिव मेथट के बारे में जानते हैं गौनात्मक विद्यों के बारे में जानते हैं जो ontological questions है, या epistemological questions है, क्या ये knowledge valid है? क्या ये knowledge reality को बताता है? जो आपने अंतर संबन्द ढूंडे हैं, उसमें जो actors हैं, उनका environment के साथ क्या लेना देना है? या cable environment के बारे में उनके पास knowledge है, जो पतार है? तो इन चीजों पर हम focus नहीं कर पाते हैं, जो की बहुत ही जरूरी है. आपने सुना होगा Hebermas का नाम, अभी जो हमारा नया syllabus आया है, खास कर केमिट का, जो हमने नया curriculum बनाया है, उसमें Hebermas को हम पढ़ते हैं, और अभी हाल में आपने देखा होगा बहुत सारे जो jams वगरे हैं, के उनोने Hebermas जैसे philosopher को जगह दी है, तो according to Hebermas, when researchers adopt a theoretical perspective, और methodological approach, they must ask the following questions. उनको यह सवाल जरूब पूछना चाहिए, अगर वो, यह सवाल जो है, उनको पूछना चाहिए, यह सवाल है, यह सवाल है, यह सवाल उनको पूछना बहुत जरूरी है, जब यह सवाल पूछेंगे, तभी यह बात पता चल पाएगी, कि यह जो methods है हमारे, यह methods से जो knowledge प्राप करते हैं, वो कितना value है, अंतर संबंधों को बताने में कितना सक्षम है, तो यह देखिए, यह questions है, पहला है, whose interests are served if this theory और method is situated in the social world, इन में किनका interest served होता है, जो theory और method आप चानते हैं, उससे किनका interest served होता है, आपने कभी यह सवाल अपने दिमागें सोचा है, किससे इनका interest served होगा, जो answer ढूंडा आपने research में, इससे किसका interest served होगा, knowledge itself का कोई purpose solve होगा, या फिर किसी group का interest served होगा, और दूसरा है, आपने के ale, इससे कितिके स्टेश ओजो को कितिम हमारा है, यति क्तिमागें ए आपने कितिमादीन को को कितिमा करुम को क्या है, समाजिक परिपेक्ष हैं, जो सैद्धान्तिक परिपेक्ष हैं हमारे, या फिर जो समाजिक सोध की रन्नीती है, ये राजनेतिक या समाजिक रूप से उदासिन या निट्रल नहीं है, बल्कि उसका प्रभाव समाजिक जीवन पर इस प्रकार होता है, कि वे अध्यन में लिये आप अगर कोई इसू लेते हैं तो आप एक तम इमांदारी से बात को देखिए कि जिन समाजिक मुद्दे को या किसी विश्विद्याले या सिक्षा के मुद्दे को आपने सर्च के लिए लिया है और उसमें जो जिन रिती रिवाजों या जिस संबंधों का अबध्धिन करते हैं क्या उसके बारे में आपके कोई राय नहीं है उसके बारे में रिसर्चर की राय होती है या तो वो लाइट करते हैं उसको या डिसलाइट करते हैं तो आपकी राय है कि हमारा मेथड दूसरे मेथड से बहतर है हम इसको स्टड़ी करके देखें लेकिन आपकी राय है अगर केरला शास्त्र साहित परिशन्थ एक सोशल मोवमेंट एक साइञ्स मोवमेंट है जन विज्ञान आंदोलंग है यह आंदोलंग लोगों को साइञ्स के बारे में जागरुख करता है साइन्स के लिट्रेचर्स लोगों के पास पहुचाता है, साइन्स के यूज और भी स्यूज के बारे में लोगों का बैर करता है, लेकिन यह साफ साफ कहता है कि we are inclined towards marginal class, हम marginal class के फ्रक्ष में, वो पहले से बोल रहा है, वेदर, whereas it is scientific science organization, it is dealing with the science, तो वही बात है कि जो साइद्धान्तिक परिप्रेक्ष है या समाजिक सोध है, सोध की जो रन्नीती है, जो समाजिक सोध की आप रन्नीती बनाते हैं, वो राजनेतिक या समाजिक रूप से उदासीन नहीं हो सकता है, आप honestly इस चीज़ को आपको बताया गिया है कि उदासीन है, लेकिन आप सोचिए क्या ये उदासीन हो सकता है, राजनेतिक रूप से, अगर आप किसी रिसर्च में कोई findings देते हैं कि इस problem को इस तरह सॉल्व किया जाए, तो आप ज्यान से सोचिए क्या इसमें कोई कोई राजनेतिक या सामाजिक पक्ष इनवाल्व नहीं है, या उदासीन है उससे, बल्कि उसका प्रभाव सामाजिक गीवन पर इस प्रकार होता है कि वे अध्यन में लिए गए सामाजिक रीटियों की प्रसंसा या अलोचना में भी श्वास रहते हैं, ये बात बहुत इं को उभारने के लिए, मैंने ये व्याक्षान में इंट्रेस्ट में रूचिली है, और एक बात और मैं बता दूं कि संजीता मेरी स्टूडेंट हैं, और शायद उन्होंने अपने मेरे बड़ाई के क्रम में, उन्होंने का दिया 50 वेबिनार्स हमने अटेंट किये हैं, मैं आपको बता दूं, मैंने कई वेबिनार अटेंट किया हैं, लेकिन 50 वो नहीं है, उसकी संख्या ये दस्वा है, ये जो आपके साथ मैं कर रहा हूं, वो 10 है, पचास तो बह इसमें, मैं अपना कुछ, क्या कहते हैं, अपना कुछ समय देता हूं, समय जलाता हूं, यूही मैं किसी बंच पर जाने की कोशिस कभी भी नहीं करता हूं, कभी भी नहीं, अगर मुझे समय नहीं होता है, तो politely, हम उससे अलग हो जाते हैं, लेकिन बिना सोचे सब जिन किस पर मैंने जाने के कभी भी जो रोकाश तक नहीं है चलिए होता है कभी कभी जो है हम लोग ज्यादा बढ़ाई कर देते हैं अब दूसरी बात यह है कि जो तेरिटिकल परस्पेक्टिब्स है या रिसर्च इन रिसर्च स्टडीज जो है इसको दो केटवरी में बाटा जा सकता और यह दो केटवरी जो है आपके स्कीन पर है अगर आपके स्कीन को क्लिक करेंगे तो स्कीन आपको जादा बड़ा दीखाई पड़ेगा यह अब देखिए थेरिटिकल परस्पेक्टिब्स पर्सपेक्टिब्स रिसर्च स्ट्रेटेगिस इस कैन बी ग्रूप इंटू इन on the basis of legitimatization of social practice यह जो आप उसकी प्रसंसा करते हैं उसको legitimate समझते हैं या नहीं समझते हैं इसकी आधार पर इसको दो हिस्सो में आप खंडित कर सकते हैं बहुँच सकते हैं यह हवरमास ने उसको दो हिस्से पर बाटा है पहला क्या है पहला जो है एपस्टेमिलोगिकल डैर्मिंसन है और फिर मैं याद दिला दूँ एपस्टेमिलोगि में क्या करते हैं वाट इस विच नॉलेज इस वैलिट और इपिस कंसर्ट विदर रिस्पॉंस ओंस परस्पेक्टिव उस प्रॉब्लम एक्टिंग विदिन था इडुकेशनल कॉंटेक्स्ट ठीक है सोद के लिए लिया गया परिप्रेच्छ किसी सैचिक संदर्म में किस तरह काम कर रही लोग को किस प्रकार देखता है । आख्टिंग विदिन एडुकेशनल कॉंटेक्स्ट। किसी संदरव में जो लोग काम कर रहे हैं, वह रिसर्च के परिप्रेच्छ क्स तरह देखे जाते हैं। यूं कहिए कि रिसर्च का जो परिप्रेक्ष है, सोध के लिए, सोध के लिए लिया लिया परिप्रेक्ष किसी सेक्षिक संदर्ब में काम करने कर रहे लोगों को किस प्रकार देता है, एक तो यह है, पहला यह है कि सोध के परिप्रेक्ष में जो काम कर रहे हैं, किसी सेक्षिक संदर्ब में जो काम कर रहे हैं, इन परकार के लोगों को सोध परिप्रेक्ष, सोध के लिए लिया गया परिप्रेक्ष, सोध में आपको परिप्रेक्ष लेते हैं, वो काम कर रहे हैं, लोगों किस से देखे जाते हैं जो काम कर रहे हैं और दूसरा है आर पीपल एंडर सोसल रिलेशन्स अडिस्टूब एग पैसिब रिसेप्टिकल्स अप दे एक्स्टर्नल इस्टिमुली जिसे मैंने पहले भी कहा है कि क्या लोग और उनके संबंध बारी उद्दीपनों के निस्क्री ये पात्र बारे जो एक्टर्स हैं और उनके संबंध कोई भी प्रॉब्लम लेते हैं आप जिब इसको सॉल्व करते हैं कई एक्टर्स होते हैं तो वुजब लोग हैं क्या लोग और उनके संबंध और उनके बीशल्म लोग और के संबंध हैं वो बाहरी उन दीपनों के निस्क्री ये पात्र भर हैं। these are the questions of knowledge or epistemology and address the issue whether people are capable of reflecting upon themselves or directly their own ये सवाल बहुत आहम है ये सवाल इसलिए आहम है कि वो अपने उपर किस तरह करता है या जो रख वह उसमें क्या है और वो सब्सक्राओं की सांच ओऊ है अगर वो एनीقط के साथ कर रहे हैं कस से उनका क्या अच्पर अगुड़ाओं है और धिश्कर से या ब्लाओं भड़ा है वो अपने संब्द है उसके बारे में बात को स्पस्ट करना बहुत जरूवी है और जो सेकेंड केटगरी है सेकेंड केटगरी है तेट इस उन्टोलोजिकल आप जानते हैं उन्टोलोजी में क्या करते हैं तो इसमें रहीं बेद हैं डियाने दियन में बशाइंट केंड इसमें इस इसमें आप इस हैं जो अब्जेक्ट अबजेक्त है जो object है, जो हम सो society को object के रूप में ले रहे, subject के रूप में दो ले नी रहे यहाँ तर कि जब interpretive जो है वो लोगों को मानता है कि passive receptical है information काल तो इसलिए ये कहा सकते हैं ये methodology जो है view its relationship with the object of analysis इसे how the theoretical perspective and methodological approach view its own relationship with the object of analysis and the basic question is, there are two questions, two more questions are raised. The basic question is whether perspective understanding is self-neutral towards and detached from the social world. Whether the perspective understands itself neutral, the perception of the thought is, or the social world is detached from the social world, the perception is not possible. The perception of the thought is, sometimes we see in some organization or higher education, in any way, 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 in any way. So, the context is, whether the perspective understands itself neutral towards and detached from the social world, or it understands itself engaged in an interactive relationship with the social world. याफने आपने आपको इसोलएक्ले मतलाइए त्ने समस्ता है. या उसके साथ वो रलेशिंशंशिमिह में. Interactive. ृृू विंटलेक्टेशन सथ और दोलश्यू वर स्था मतलु न stretched गारी मतलुन तबूलैजम्हनिश्यूनौत छिए इसके बीच का रिलेशन से, तो यह सब प्रश्न है, यह जो तीन-चार प्रश्न है, कि परिप्रेक्ष क्या, नीट्रल है, जो भी सोशल वोल्ड में से, neutral towards and attached to the social world, detached होता है social world से and neutral है, या फिर, engage in interactive relationship with social world, or what is the relationship between intellectual and social world, वो relationship क्या है, so these are the questions of scientific knowledge and science, social being, and they address the issues of what are social and political problems and responsibilities of science. So, one thing, now I would like to discuss that, that is, we must know something about science. because all these are the scientific methods. Nothing is unscientific. तो यह जो scientific method है, इस पर बेसिकली जो है, साइन्टिजम का कंट्रोल है, और आप जमते हैं, जो मारा modern society है, modern society का एक इंपॉर्टन फीचर है, हमारे modern society के कई फीचर से, तेक्लरीजम इसका फीचर है, इसका इसका फीचर है, इसका एक बहुत इंपॉर्टन फीचर है, साइन्टिजम, इस साइन्टिजम को भी समझ लेना चाहिए, यह साइन्टिजम जो है, यह इंपरिशिस्ट है, शुरू में हमने का आए, कि इसमें empirical evidence चाहिए, evidence चाहिए, empirical, और एक बात और जान लिए कि science के बारे में हमें साइन्टिजम क्या है, कि जो science है वो experimentation प्रग्रेश्ट है, उसका direct evidence है, that is direct evidence of science, scientific knowledge, ऐसा में लिए, यह बात social sciences के लिए इससकती है, और natural sciences के लिए सकती है, जो मैं कह रहा हूँ, direct evidence जो है, एक miniscule proportion of knowledge है, जान का एक बहुत यत्तन सुक्ष में साइब, जिसका direct evidence मजूद है, चिक है, बाती जितने हैं सब logic पर चलने, वह यह ब लॉजिकल कंपूदेंस, अगर हम सडक के बाएं तरफ चलते हैं, इस वोग वोग on the left side of the road, where there is no footpath, we are doing science, अगर हम करते हैं, तम विज्ञान करने, we are doing science, बड़ा लगता हैं सडक के बाएं तरफ चलना के से science हैं, बिल्कुल science है, क्योंकि science finally involves logic, science तरफ पर चलता है, और बाएं तरफ इसलिए हम चलते हैं, कि ट्राफिक रूल के सापकर स्वरक्षित, साइंस का मतलब बड़ा बड़ा लेबरेटरी, वाइट कोट्स और कुछ अजूबा चीज नहीं हैं, science the way of life, और साइंस में जो भी नॉलेज हैं, वदर इस सोसल साइंस, वदर इस नेटरल साइंस, वदर इस मैथेमेटिक्स, वदर इस लेंविज, इस नॉलेज का एक छोटा सा मिनिस्कूल प्रपोर्शन है, जिसका डारेक्ट एंगेटिक्स है, बाकि सारे लॉजिक कर चलते हैं, इडिस टूफ और नेटरल साइंस इज अलसो, एटम, एटम के बारे अब आब जानते हैं, सबी लोग जानते हैं, परवानों, और एटम का स्ट्रक्चर भी जानते हैं, निट्रों प्रों ये उन्होंने स्कूल में बढ़ा है, या इसी नेट्रल साइंस के स्टुडेंट होंगे, तो हाईर लिवल पर भी पढ़ा होगा, वो काफी कुछ जानते हैं, लेकिन ये जो एटम के कॉंस्ट्यूटस है, इसको नंगी आखों से हम नहीं देख सकते हैं, इसे हम स्क्रीन पर देखते हैं, तरह ये टेक्नलॉजी, टेक्नलॉजी जिसके द्वारा हम ये पता करते हैं, कि इसमें ये ये चीजह हैं, अभी तक हमारे पास कोई मेकनेजम नहीं है कोई ऐसा मैक्रोस्कोप या कोई ऐसा उस तरह के सरीखे कोई चीज नहीं है कोई नहीं है कोई आपको से देखें को वी है वेडियंस इस्ट्रॉंग इडियंस बट एदिश इनदारेक्ट को यह से माली जे आप केरी अप्लॉशन विकास बात का सिद्धार अभी आप दावीन को जांते हैं डार्विन इक पारडाइब दार्विन विकास बात को सबसे अच्छा इस्पें गर्ट करते हैं डार कि दार्विन के पहले भी लेमार्क का एक्स्प्लेशन था और लेमार्क की फिरी थी वही पैरडाइम था लेमार्क की एक समझ थी कि अक्वाइड करेक्टर्स आर इन हेरिकेट इंटु दॉप स्क्रींस बहुत दिन तक चाला सबसे बेस्ट एक्स्प्लेशन था उस समय बाद मोचेंज हो गया जब डेर्विन आया तो लेमार्क का सारा एडिशिसी बगड़ गया वो थेरी एक्तरल से बेहतर डारेक्ट इंडारेक्ट एविदेंसे सामने लाए तो जाहिर है कि वो थेरी जुए पराडाइम बन गए उन्होंने कहा कि पहले से ही लंबी गर्दन वाले जिराफ मौझूद थे इन्वार्में लेकर इन्वार्में लंबी गर्दन वाले जिराफ के अनुकुल नहीं था इसलिए लंबी गर्दन वाले जिराफ की जल्सक्था बहुत कम थे अन्वार्में अन्वार्में लंबी गर्दन वाले जिराफ की जल्सक् जिराफ के लोग नेक्ट जिराफ नीचे का वेजिटेशन खतम हो गया सिटुएशन विकेम फैबरेबुल पर दो जिराफ जिनकी गरदन लबी तो इस तरह जो है वह थेरी इस्टेटीश हो गया लाने वाले जिनों हो सकता है को और एक्सप्रेशन आय और तेरी चेंज होगा साइन्स में कई थे रहे हैं घरी साइन्स का हाइस मकाम है हाइस को सिक्स्वेन करता है कि वान चेंग इन लाइट ऑफ डियुक्श डिरेक्ट डेय्ट एविदेन्स और लॉच्छ जो बिलकुल एक्स्पेरिमेंटल होता है जब एविडेंस आते जाते हैं चीजह बनती है तरीका है, physics भी science है, and mathematics भी science है, history भी science है, और इस सबों के काम करने का तरीका एक भी है. सभी में जो knowledge की अधिक्ता है, जो knowledge का एक बड़ा भंडार है, वो logic पर डिका हुआ, evidences पर बहुत कम डिका हुआ, direct evidence पर. अगर हरतन सिबिलिजेशन काम पता लगाते हैं, तो यह हमारे पर direct evidence है, कल कोई direct ऐसा evidence आजा कि उस evidence से ज्यादा बेहतर हो, तो उस तरह की बाद हम करने लगेगी. We strive for direct evidence, direct evidence हम खोईशते रहते हैं, लेकिन सभी का direct evidence नहीं है. इसले science के बारे जो myth cells को दूर करना जरूरी है, because we are talking of scientific methods, research paradigm, that is basically scientific methods. Even we talk of interpretive, that is also science, उसका भी तौर तरीका काम करने का है, positiveism में भी काम करने का तरीका है. So science is an approach, just an approach, through which we gain knowledge. And through which we conduct certain actions, so science के बारे में थोड़ी समझ जरूरी थी, और जो हमारा scientism है, जो control कर रहा है हमारे पूरी प्रिक्रियाओं को, research की प्रिक्रियाओं को, वो जो है, उसमें जो अधिक्ता जो है, वो positiveist epistemology का है, and जो quantitative propositions है, quantitative precision के साथ हम चीजों को सामने लाते हैं, जिसे natural sciences में लाते हैं, यह general large prediction and control of behavior से related है, control of behavior कर सकते हैं. आप experiment करते हैं education में, आप दो group को लेते, control करते हैं, लेकिन एक बात बहुत, जिसमें important है, scientism है, कि scientism यह समझता है, कि it is socially and politically neutral. यह तो सही है, अगर हम माल ले थोड़ी देर के लिए, science is socially and politically neutral. यह कैसे होता है कि science का पुरा का पुरा control जो है, scientific and technological knowledge का control जो है, यह तो यहां पर neutrality नहीं दिखता है, otherwise we say this is controlled, this is neutral, scientific knowledge is neutral, but this knowledge is controlled by, controlled by elites. यह सब्सक्राइब अहुड़ पॉसब्ले है, इस दोनों चीचेट नहीं दिखता है, higher education में, जो research है, basically, that is dominated by scientific form of inquiry. इस नो डाओ, जो यह सब्सक्राइब है, इसमें dominant role play करता है। इस तो, लेकिन, जो भी आप रिसर्च करते हैं उसमें इसमें तॉज सार्वे करके देखा गया है कि जो मेंजर वर्क मेंजर फैंडिंटिंटीस आते हैं the dominant frame of knowledge we have acquired in the dominant frame that is interpretive inquiry that is concerned with the process of social construction of everyday life social construction, we try to construct the everyday life लेकिन आप याद रखेगा in this construction जिन से आप information लेते हैं उनके पास जो information है that is passive उनके पास जो information एक पात्र है वो एक पात्र है निस्क्री पात्र है वहाँ external stimuli ने control से जो बाते बनती external stimuli के जरिये जो चीज़े घटना घटती है उसका मात्र वहाँ पर information भार है यह बात याद रहा है लेकिन यहाँ पर क्या आए कि इस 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 यह इस है और इस में सिंबोलिक इन्ट्रक्शनिजम है फेनमेलोगी है और or post-modern discourse, post-modern जो है, post-modern period का फिचर स्थिक्टेगा, साइन्टियम पोस्ट बाडर्न पीरियड का फिचर नहीं है, modern period का फिचर है, साइन्टियम. Acquisition of knowledge through science, scientific method, is a very important feature of modern period, लेकिन पोस्ट बाडर्न पीरियड का फिचर नहीं है, तो सिंबॉलिक इंटरेटिशम फेनमेनलोजी और पोस्ट मॉडरनिस्क्वोर्स में आप इंटर्प्रेटिशन का या इंटर्प्रेटिव पर्स्पेक्टिव से चीजों कुम देते हैं करेषिंगिंट्र इंक्वाईरीं में जो नॉलेज्ड का गंसिंट्रक्शन होता है वह विल्फुल एजेंसब्साइए और उनके इंफोर्मेशन में, जो हम अमने सोशल इम्वारमण। इसके पारिन हम डिसिशन ल τह junta लेकिन एक चीज है एक चीज है अपिस्टेमिलोजीकली तो यह कुछ ठीक दिखता है वह वैलिद नॉलिग से जम बात करते हैं तो कम से कम हम अलग-अलग लोगों से उनकी राय लेते हैं वो राय अलग-अलग होती है वो है वो होती है वो तो इस धन की चीजह हो सकती है इसलिए ये तो कुछ ठीक दिखता है लगता है कि कम से कब वैलिट नॉलेज की हम बात कर रहा है कम से कम डिफरेंट सोर्सस से कर दिखता है तो कही तरह है एक तरह के नहीं है से अधरेंट कंद शत्रानिप अहीन Product Panel काईणि वे कही है ऩे कही तक से नहीं है फिलाक मत इंत कर रहा है नहीं है लेकिन है के, not reflexive in ontological sense. जब ontology की बाद करते हैं, when we talk of structure of reality, और structure of being, तो वहां पर कुछ प्रोब्लम खड़ा हो जाता है. इसके भी तुमें रिलीशन्स है, लेकिन यह जो इस्ट्रक्टर आप सोचल रियालिटी है, वो इस बात पर अधारित है, कि उनके पास जो information है, that is passive information. जो information वो शेर कर रहे हैं, वो information active information नहीं है, they don't act upon the environment. इन्वार्मेंट के साथ जो उनका सामन्जस्य है, या उस environment के बदलाव में, उनका उनकी जो भूमिका है, या वो उस में उनका किस तरह का relationship, उनकी क्या जगह है, यह नहीं परिलक्षित होता है. और जो बात हमने पहली भी कहा है, कि जो हमारा result होता है, वो basically इस बात पर अधारित होता है, कि जो different hierarchies है, suppose की higher education के hierarchies है, student है, teachers है, administrators है, या different authorities और इर्वर्स्टीस के है, तो इसके बीच में जो relationship है, इस relationship में किस तरह improvement आईगा, या फिर leadership में किस तरह change जाएगा, leadership की क्या समझ होगी, how they will improve this relationship, hierarchical relationship, इसका जवाब ने लेगा, लेकिन दे डोंट, सीक तो transform the relationship between, between the leaders and the left, लेकिन, वो transformation की बात ने करते हैं, कि how the relationship will be transformed, relationship को किस तरह अच्छा बनाया जा सकता है, बहतर बनाया जा सकता है, relationship is already defined, and is defined relationship को कितना बहतर बनाया जा सकता है, research के report में यही होती है, research के report में यही होता है, this relationship is not working, or based on some exploitative, there is a need to transform the relationship between leaders and leaders, relationship को all together transform करने जाराद, और यह तभी होगा, जब कि actors passive response नही थेंग, active response नही थेंग, माल लिगे आप किसी मीटिंग में चले गए, to attend a meeting, हमने report में लिख दिया कि, Mr. So and So attended the meeting, participated in the meeting, फलां साब ने मीटिंग में सिरकत की, अरे मीटिंग में सिरकत कैसे हुई, आप तो मीटिंग में जाके बैठ के और बैठ के चले आए, आपने उस मीटिंग के साथ कोई छेड़ छाड़ नहीं थी, आपकी वाइस मीटिंग में नहीं थी, आपके वज़े से उस मीटिंग के decision में कोई change नहीं आया, कोई बदलाव नहीं आया, या आपकी बात वा record नहीं भी, तो किस धनका ये participation हुआ? आपको अगर मान लिया जाए बस्तू तभी ऐसा संबभ हो सकता है, तो researcher किसी भी, जो actor है उसको बस्तू ना माने, उसको subject माने, या किसी भी जिस परिप्रेक्ष में काम कर रहा है, university को एक situation माने, वो situation मदल सकता है, उस situation के अंतर संबंदों में all together transformation आ सकता है, आप तो research पढ़ते होंगे, खास करके जो हमारे countries में या even elsewhere, जो researches आते हैं, उसमें majority of researches, आप देखे क्या है, यही है, कि how to, how to make the system congenial, relations को किस तरह सुद्रड किया जाए, it is not that its relations should be changed, यह नहीं है उसमे, क्योंकि आपको meeting में गए, आपको बूशा भी आपने कहा meeting में सिरकत की, लेकिन in fact, you attended the meeting as an object, आपने बस्तू के रूप में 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 भाग लिया, आपने subject के रूप में भाग नहीं लिया, थेक है, so they fail to articulate a political sense, on the structure of social relations with higher education institutions, अर हमें सामकाते है कि राजनीती से दूर रहेगा, हिर एडुकेशंटुशन सब्सक्राइज ने का मकलब यह है कि है इसर्च भी राजनीती से दूर हएगा. It is not there. If polity control the education, how the education could be separated or could be isolated from the politics. अगर निव अध्यूकेशन पालिशी लागो होगी तो इस रिक्षाइब तो फॉलिटिकल विल, पॉलिटिक इस वेज़ने का प्रियास करते हैं वह आप पॉलिटिकल है। अगर विश्विद्याले के अंदर या उच्छ शिक्षा में जो संबंध हैं जिसे अपने रिसर्च के जरीया भूमना चाहते हैं तो हम पॉलिटी को अलग नहीं रह सकते हैं हम एकनॉमी को अलग नहीं रह सकते हैं हम विडियस अधर सिस्टमफ करते हैं स्टूडेन किसी इ्शूश पर या-स्ट्रिविडेन के and politics थे और सारी काम मैं इस्ट्विड़िक्स पर इन्सेटों प्रेम अपर दूपर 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 एक बात समझ लिए एडूकरशन में रिसर्च का बंदा यह नहीं है कि लिए क्लास्रूम ट्रांजेक्शन इंस्ट्रूक्शनल डिजाइन यहां तक लिमिटेड नहीं है एडूकेशन तो पॉलिटिक्स से भी एफेक्ट होगा एडूकेशन तो एकनॉमी से भी एफेक्ट होगा एडूकेशन वेरियस सोशल प्रेक्टिसे से भी एफेक्ट होगा तो यह आइसोलेटेट ने से हो सकता है अगर इसको माइसोलेटेट रखेंगे तो एडुकेशन से जो पॉड़क्ट तयार होगा वो ससाइटी के तरफ कभी जहांकेगा ही नहीं तो पॉलिटिक्स वेरी बच पॉलिटिक्स वेरी बच पॉलिटेट तो एकनॉमिक्स और यह एक दम तय बात है कि अगर आप रिसर्च क इस प्रॉब्लेम में इस प्रॉब्लेम में तो इसको बहतर बनाने के लिए क्या कोई तरीका है तो तरीका तो प्रॉब्लेम में निकल रहा था जिब हम कर रहे थे तब भी तरीका दिख रहा था अगर यह पॉलिटिकल होगा तो यह तो वही से वो तरीका निकल रहा है लेकिन खुरिभी इसको हम एक अलग से इस बुद्दा को हम चक्षा करेंगे कि इसका इस पर एक क्लिटिकल डिस्कॉस्टन करेंगे कि जो हमारा पजेटिमिस्ट या इंटरटेब मेथड़लॉइड है जो मेथड़लॉज अभी कर रहे है जो हमारा मॉडन साइंट्रिक मेथड है या फेनोमेडलॉजी है या फिर इस सिंबॉलिक इंटरेक्समिजम है यह करना को डिफिए इसक उन पड़ते है कि ऐसको कॉठक करता है इसमें कुछ बंदलउन है कि प्यार्ट वेल्यु नीट्रल मॉडन रेट मॉडन ड़न होगा फिर और से को gelecek तो हमारा ये value है बहुत की, कि हम तो पहले बता हैं, हमारा ये value है, अगर मान नहीं कि हम सेकुलरीजम पर काम kर रहे हैं हम सेकुलर ही नहीं तो जाहिर है कि जी सार्च करेंगे वो उसी तरह का होगा जो information होगा passive receptacle जो ऐसे पात्र से आएगा निस्क्रिय पात्र से information लेकर के ब्राम होगा अगर हम यह कहें कि हम secularism में यकीन नहीं करते अगर infect researcher नहीं करता है तो there is nothing wrong in accepting it और वो जो research करेगा आखिर उसको method तो चाहिए ही active responses चाहिए ही उसके यह मान लेने से रिसर्च नहीं बदल जाए बल्कि इस मान लेने से उस रिसर्च का परस्पेक्टिव होगा जो उसके परस्पेक्टिव से लोग देखेंगे हम है हम से कुलर है नहीं हम अपने ओपर एक से कुलरिजम का जामा पहना करके जो है तो हमारा जो परस्पेक्टिव था माई आए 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 मैसेल्फ आजए पार्टी तो इस इन्वार्मेंट में मैं जो एक्टर हूं हमारी समझ कहां चलिए वाट अपन्ट तो मी हमारा भी रिलेशन्सिप एक सोसाइटी के साथ रिसर्चर का रिलेशन्सिप है उसको अब ताक पर कैसे रख सकते हैं करया एक पराफ प्रक था आट आथ आख एक्ता के पर डिलेशन्सिप नगिंस प्रक्रेफ़ यह आप जो कह रहे है वही था आहिए रह wannaden पयार्य का in conclusion. So it must be, there must be relationship, two-way relationship and dialectic relationship. If one is prone, other is opposite, no problem. We will take all the prone views together. We will see differences in the prone views. We will see differences into the differences, differences. And then we will try to synthesize our result. Or one thing is very, it's very important, that one cannot exist independent of social reality. Social reality is that someone can't be different from the social reality. It's next to impossible. From critical standpoint, social reality of higher education is what educational research says about it. How it is defined by cultural, managerial, social elites. Educational theory and research be understood in terms of motives that lead to social and political actions. Knowledge has social base. and social knowledge helps to legitimates the social base. Social knowledge ka social character. और इस पेंडेमिक के दौर में ये बहुत चर्टा में ये बहुत चर्टा में. कि बिना knowledge base, knowledge ka social base के बिना कौन सा knowledge होगा, कैसे कौन सा knowledge होगा. अभी आपने सुना होगा एक term. Social distancing. ये social distancing जो है, ये term ही हम जो इस तरह का education ले रहे हैं उसी का प्रपीत है. अरे, what is physical distancing? आप इसको social distancing बोल रहे हैं बार-बार? क्या मतलब social distancing का? आप ये दिखाना चाहते हैं कि there is a character, knowledge है ये social character. लेकिन कर आप क्या रहे है? आप physical distancing. आप दो फिट दूर रही है एक business. इसका नाम social distancing कैसे है? हमको social question चाहिए करोणा के समय, social distancing नहीं चाहिए. हम अगर फोन पर किसी दोस्त से पूछते हैं का आपका हाल कल क्या है, कैसे है? हम एक दूसरे से connected रहते हैं, civil society लोगों की मदद कर रही है. ठीक है, precaution is a different thing. physical distancing is a part of precaution. हम precaution लेते हैं, लेना भी चाहिए. क्योंकि Corona का इलाज नहीं है भी तक हमारी पास. इलाज होता अभी तो, precaution is a very nice thing. लेकिन आप कहते है, social distancing, how it is socially distanced. हम रोज देखते हैं कितने लोग बिमार हुए. अगर हमको पता चलता हमारा कोई दोस्त बिमार है, we try to help them. We try to, we meet the doctors, we doctors help the society. So how it is social distancing, समाजिक रूप से दूर है? हम भातिक रूप से दूर है, तो उसको अमने नाम दिया समाजिक दूरी. क्यों समाजिक दूरी? भातिक दूरी बोलने में क्या कोई कस्ट है? फिजिकल डिस्टेंसिंग बोलने में कोई कस्ट है, जो समाजिक दिस्टेंसिंग बोलते हैं. अगर समाजिक दिस्टेंसिंग हो जाएगा, तो पुछी सोसाइटी बंदतर हो जाएगी? जिस समय वर्कर्स हमारे आ रहे थे डिफरेंट जगहों से, अगर ये सोसल डिस्टेंसिंग सही माहिने में पालन होता, तो सम मर जाते हैं, क्या होता पता नहीं? इलाला बनी सिरी इस विस्टेंसिंग बीच पहुच सुसींग के थे मिल खुटेंट नहीं होता है, तो कम से कम बढ़ गी व्रकों को सी गासे विए र्क दिस्टेंसिंग सब्सक्राइट रहे आप किसी समस्या जिब चाभ पा सकते हैं, उसी तरह नौलप का एक सोचल बेस है, सोचल करेक्टर है, हम लोग कभी-कभी जो ओनलाइन चीज़े कर रही है, जैसे अभी हमारे जाजी ने कहा कि यह बहुत अच्छा है, यह ओनलाइन जो हम बहुत सारा क्राम कर पा रहे हैं, करोना के समय कुछ नहीं कर पाते हैं, at least we exchange our views through, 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 through different, what you call, majors like Google and through whatever it is, कम से कमारा कनेक्टिविटी इसने बढ़ा दिया, एक दूसरे से बात कर सकते हैं, some sort of education दे सकते हैं, लेकिन इसका जो सबसे, जो इंपोर्टेंट क्रेसिजम है, कि इसका सोचल करेक्टर है, गरेगाने किताबें पढ़ाएं यह यरूरी ठोड़े हैं, इसकूल में घर हमारे बच्चे, बिद तेंग आल दे क्रेकोर्स, अगर कॉरोना के बारे मी तमस्ते हैं, लोगों कुछ मद़ कर पाते हैं, तो तो आप इस और काईंड आप एजूकेशन, तो social character education को लूज रही करना चाहिए. जिस दिन ये social character लूज कर जाएगा, then everything is gone. Whatever the mode of education, the social character must be maintained. अब यह क्रिटिकल फॉर्म ऑफ इंक्वारी है, जिसके हम लोग बात कर रहे हैं कि researcher अपने को neutral declare नहीं करेगा, या फिर जो उसका value system उसके साथ हो जाएगा. जो हमारा research है वो political या फिर social या फिर not related to economy, जहां जिसकी ज़रात है, इस से इसके संबंद बनी रहना, एक दूसरे को काट करके research नहीं कर सकते हैं. दूसरा है, जो research होगा, वो knowledge domination को reach करने की जहाएगा. उसमें यह भी हो सकता है कि system को transform करने जहाएगा. This system is not working. This system is not working. यह नहीं कि जो बने-बनाए systems है, उसको किसी तरह हम किस तरह maintain करेंगे, या उसमें जो conflicts इसको patch करेंगे. तो यह सब जो चीजे है, जो हमारा जो research है, वो basically इसको बहुत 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 काम. We have very little support in our country and even abroad, but it contributes to the emancipatory interest of human knowledge. Human knowledge का जो influence, what you call emancipatory interest है, जो बदलाओ का इसको रूची जो है, उसको इससपोर्ट करता है. और इसमें जो actors है, जो researchers है, वो self-conscious होंगे, self-determining agents होंगे in the social construction of reality. Social construction जब reality काम करेंगे, तो human beings जो है, जिनसे हम data लेंगे, वो भी, they will participate in self-conscious, self-determining agents. They can determine something of the environment. तो self-aware होंगे, self-conscious होंगे, तभी reality का social construction संभव है. लुकास एक बहुत ही, तेमस के लो सफार है, उनका एक sentence है, एक quote है, Social research is intellectual expression of social revolution. जो social research है, वो that is intellectual expression of social revolution. जो हमारा dominant approach है, जो pre-dominant approach जो हमारा दो, जिस दो paradigm की बात कर रही है, वो basically hierarchy को legitimate मांगता है. जो हमारा hierarchy बना हुआ है, उसको, उस relationship को legitimate मांगता है, उस पर प्रश्न चिन नहीं ख़़ा करना चालता है. That is taken as legitimate. और जो managerial practices है, उसको exclude मांता है, अगर हम teachers हैं, तो teachers का काम एक अलग है. That is independent of the management or managerial practices into the institution. और जो education का goals है, उस goals के परती भी वो जो है, उसमें उनका को involvement है, education का goal तयार हो रहा है, और जो researcher है education के, या जो education के, higher education में जो participants है, जो teachers हैं, उनकी कोई say नहीं होगी, is it possible? और अगर say नहीं है, तो क्या उनके research में reflect करता है? अगर आप purpose of education देखें आज के दिखें, तो क्या है, utilitarian है, आप क्यों पढ़ते हैं किसी से पुछ लिजे, वो सीधा जब आप देगा किसी जॉब के लिए पढ़ रहा होगा, या अपने जॉब को बहतर करने के लिए को डिगी ले रहा होगा, आप teacher से भी पुछ लिए कि आ कुछ लिए test क्यों लेते हैं, उसके achievement को माप सकें, उसके achievement को मापने के लिए test लेते हैं, लेकि उस test से आप अपना मापन नहीं कर पाते, अगर कोई बच्चा fail कर जाता है, तो ये तो आपने तई कर लिया कि student achievement नहीं कर पाया, लेकिन हम क्या कर रहे थे, थे विए विए प्ड़ा रह था धर भूड़्ा the basic facilities to the students or not. These are the questions behind that. The testing regime is this education or is it more important? If we test and test can be used we can improve we can find out the things why it's failed or she failed so this is all the whole the whole which we need to understand about your relationship if you look at the education purpose still you can find out the relationship you will not do that purpose you will not do that research will raise questions on that purpose this purpose is incorrect this purpose is not right the goal of education is like that this goal does not matter to the needs of the millions of the common students or common people things like that so existing relationships reinforce to the का ताम कबल नहीं होगा बलकि existing relationships में जो weakness है या existing relationship को turnover करने की जा रहता है that should also be the basic issue of the अब कोश्चन अंसर के शेशन नजदीक आई गया है तो यह critical approach जो है इसमें जो self-knowledge जो हमारा reformed method होगा that will augment human self-knowledge and encourage human participation in social processes now I'd like to discuss one very important thing that is it's the we know that power and domination in eliminated social environment abdekhe yo environment here what is the environment of higher education research issues of the higher education research we talk of economy even almost all the recommendations of higher education even that you see the new policy there talks of autonomy even big autonomy to the institutions although road maps for that economy is still unprepared in a time to come it will be prepared there is concept of graded autonomy now what is this autonomy why the higher education institution should be autonomous why the higher education institution should be autonomous what the authority of the university university it's own authority it's like academic council it has senate it has syndicate whatever it is these institutions or these authorities were what you call legislated to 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 run the university in an autonomous way but now you see the relationship between the university and the and the government so this relationship whether this relationship features in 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 our research or not or we already accept that the relationship is there and it's all fine but there is some problem in the relationship and we try to find out what do you call some solutions for that relationship how to make it more what you call it so that the system can run in appropriate way so this is the we can also assume that like the goal of inquiry is the establishment of an identity between thought and object basic goal is identity between thought and object but this should be between thought and subject and the empiricist root of knowledge empirical method is scientific determinism scientific method through knowledge is objective science values consider science has nothing to do with the values we say that although i have already given the example the science runs on the value the research this is the idea for me i have already given the aims of research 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 is useful for health another research say from another institution, it is harmful for the health. ये कैसे हुआ? क्योंकि वो अक्टर्स, जिनसे उनने रिस्पॉंस लिया, ये पैसिप रसेप्टिकल्स. इसलिए इसा होगिया. Otherwise, अगर साइंस का नौलेज अब्जेक्टिब है, तो एक ही जैसा findings आएगा, इतना कैसे चेंज हुजाएगा. So, these are the things to be to be considered because the scientific determinism or technological determinism cannot be the answer. And finally, we can say that that according to the modern philosophers, especially Hebermass who is still working, the concept, central concept of the surface freedom. Don't curtail the freedom of this segment or that segment. and the goal of research is freedom in itself, freedom in methodology and freedom in result. It's not that there must be some some, what you call, patching up or to managing the methodologies. It should not be there. So, the concept is this freedom is a more central concept and we can say the realization of freedom that is the absolute end and aim of the world. And I think with this word I can close my talk and now it is open for your question-answer session. Thank you. Thank you very much, sir. Thank you so much. Now, question-answer session I have some questions before I have written in the YouTube channel or chatbox or chatbox or chatbox or chatbox or question why is epistemology important in research from Quayamba tool? Why is epistemology important in research? Epistemology is important. It's quite you know that epistemology that that inform us what forms valid knowledge. So until you know the nature of the knowledge or what you can say that is the justification of the knowledge or responsibility of beliefs and responsibility of the result we have obtained. So what is the meaning of the conducting research? because ultimately you have to get a valid knowledge. That knowledge is rational and that serves the purpose. So it is very important to see research or to it is very important that you want to find in research and that knowledge should be valid and rational and what you call that is nature known properly because nature of the result of the world and you know what you know you know अपना कोश्चन पुछना चाहते हैं और ली तो आप अपना हैंड रेस कर दें कि अब कि सरकालता है नेटवर्ट चला गया है फिर से जूर रहे हैं कि अब कि कर झा Francis कि अब अ कर गयाम कि अ कुछ नेटवर्क इशू है हमारी बात हुई है वह तुरत कनेक्ट हो रहे हैं थोरा सब सभी पार्टिसिपेंट्स धैरे बना रखें यह इस मोट से हम जुड़े हैं यह संभव है कभी नेटरवर्क प्रॉब्लम कभी कुछ कभी कुछ तो हमें घबराना नहीं है कुश्चन एंसर सेशन में जो है हमने सभी पार्टिसिपेंट्स खुंदूत किया है आप जुरे रहे कर दो हमें जुड़े हैं कर दो हमें जुड़े हैं कर दो हमें जुड़े हैं कर दो है आप सर्ज जुड़ चुके हैं कि सब्सक्राइब को हमारी आवाज आ रही है सब्सक्राइब कर लें आप जुड़ चुके हैं ऑलड़ी कैमरा आउन कर लिए सर्थ कर दो कर दो था अगा कर गर कर दो सब्सक्राइब है उनका जो फिर से डिसनेट हो गए है आ गए है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है अब पार्टिसिपेंट्स दहर बनाया रखें हमने मात्र एक कोश्चन लिया है और दूसरा जवाब सब्सक्राइब देखी रहते हैं कि बीच में डिसकनेक्ट हो गया तो बुरा पैसेंस बनाया रखें सब्सक्राइब दुबारा जूड़ रहे हैं जूड़ चुके हैं लेकिन उनका सब्सक्राइब करा है झाल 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 कर फिर से डिस्कनेट हो जा रहे हैं लास्ट मुमेंट में लगता टेक्निकल प्रॉब्लम यहां वहां पर यहीं लग रहा है मुझे भी कर लें क्योंकि बिल्कुर साभी जल्दी बाजी नहीं है अभी दो चार कोश्चन हम ले लेते उसके बाद काल्कुर्म को बिराम देते हैं अपने प्रस्न हैं हम लों को सेर कर सकते हैं अब जोड़ चुके हैं अब जूड़ चुके हैं आपको हमारी आवाज आ रही है सर अब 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 अपना माइक को अनिम्यूट कर लीजिए इस अब भूए अब अब गई अब आप अब कि अधिर कट लिए कि अधिर का कॉल तो नहीं आ रहा लगता कि अभी जुड़े तेम फोन से संपर्ग भी किये हैं पता नहीं वहां से सर आपको हमारी आवाज आ रही है सर आपको हमारी आवाज आ रही है सरका माइक ओफ है सर आप अपना माइक को और म्यूट कर लीजिए सर आपको हमारी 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 आपको हमार तो सर आपको हमारी आवाज आ रही है सर आप जूट चुके हैं और लिडी कैमरा भी आपका ओन दिख रहा है बट्र आपका कि तर्फ प्रसे लैप हो चुके हैं हाँ हाँ दिख रहा है कि अब आप कि अबापका हाँ लात में लापका काता सत्वका रहा है भर टार मवरा लाए नहान झाल झाल जोड़ नहीं पा रहे हैं बार बार प्रयास कर रहे हैं फिर भी जोड़ नहीं पा रहे हैं हम एक दो मिनिट और देख लेते हैं जदी नहीं जुड़ पाते हैं तो हम लोग कारेकर्म के अंतिम जो हमारा अपना स्टेशन है उसको करके इसको विराम देंगे झाल झाल पाटिसिपेंट्स फीडबैक लिंक और अटेंडेंस लिंक शेर किये जा चुके हैं आप अपना फीडबैक और अटेंडेंस लिंक जो है अटेंडेंस पार्म उसको फील कर दें क्या हम लोग कारिक्टरम को आगे बढ़ाएं क्योंकि लगता है सर्ट नहीं हो पार रहे हैं हाँ जासर प्रेशन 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 थे जिए प्रिश्वार प्रेशन बढ़े सब्सक्राइब करेंगे कि हम आज तक्निकी समस्याओं के कारण को सेशन को अटेंड नहीं करबाए और इसी माफी की साथ मैं कारिग्रम को आगे बढ़ाना चाह रहा हूं मैं अपने सहयोगी वागी दूबेसर से अन्रोद करूंगा कि वह आज के इस कारिटरम का धन्यवाद करें आदर नींए वागी सर लीज कि इस आपना अपना आप कि वागी सर कि अधियों कि शुक्त एफ प्रक्राइब कि प्रक्राइब कि आप थोड़ा सा अपने निट्वर्क जोन में रहें वागी सर आपकी आवाज बिल्कुल नहीं आ रही है और अपना माइक पहले अन्म्यूट कर लीजिए कि अब अब नेक्ट नहीं है कि बहुत कम आ रही है ना के बराबर अब मुझे सुन पारहे हैं हुआ है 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 मेरी अब इस अब बोली तो बोली यह अब नहीं है बीच बीच में कटी जा रही है इस लारीटी नहीं आपकी आप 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 अपने टावर शेक कर लीजिए इधर आपकी आवाज नहीं आ रही है कटकट के आ रही है आप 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 सकता हो वागी खिश्र के अभी नैट्रॉक समस्या है इस यह कोई बात नहीं है मैं मैं सौरब सार आप से मिवेदन करता हूं वागी सर आप शोड दीजिए चुकिंग आपके आवाज नहीं आ पा रही आपकी आवाज नहीं आ रही है मैं आधरनी सौरव सर से डिवेदन करूंगा कि आप आज के इस कारेकरम को धनेवाद इवापन कर दें आधरनी सौरव सर अधनेवाद सर बहुत-बहुत आज जैसा कि काफी तकनीकी समस्या आ रही है और आज का जो हमारा टॉपिक था हमारे विद्वद और बहुत गहनता के साथ हमें विशे समंदित चर्चा की हमें जानकारी दी मैं उनका बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं और सर्फ उसके बाद में हमारे इस हमारे पांच दिवसी जो वैक्ष्यान माला है इसके संचालत और सभी जो मीडिया कर्मी है जो प्र के तीसे दिन जुड़े रहे हमसे और हमसे रूब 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 है मैं सभी का तहे दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं बहुत-बहुत धन्यवाद सौरब सर्फ परतिवागी गन जैसा कि आप जानते हैं कल का हमारे कारिकरम भी पुना अपने समय से निर्धारित स स्थार्टे जो स्किल हमारा कारिकरम है हमारे विशय है वह लीडरशिप से पिश्कील पर अधाली थै और हमारे जो-बक्ता है वह जोडेंगे अ कि परियाना से सेंट्र इन्यवर्स्टी ऑफ बक्प्टर को और जैसा कि आप जानते हैं अब सर्ट सर्वी थोड़ा सा जुड़ चुके हैं जी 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 आपके डिश्कनेक्ट के कारण जो है धन्यवाद ग्यापन हो चुका है लेकिन मैं सब्सक्राइब इस घ्राइब करेंद नहीं को चुछ नुट नहीं तो में मैंने लिखा है सर एक विश्टेंट अब बोपाल है यह पूछ रही ती कि वाट इस डिफरेंस बीट्वें ओंटोलोजी एंड एपिस्टेमोलोजी देखे, यह तो एक फिलोकसफी का वस्चन है, यह एक्चुली ओंटोलोजी फिलोसफी जो हम लोग इसकुल ओफिलोसफी आप पढ़ते होंगे, तुमाँ पढ़ते होंगे और हमने शुरू में इसको सपर स्टैनने की कोशिस भी किया कि अपिस्टोमोलोजी में बेसिकली हम यह देखने की कोशिस करते हैं वोट पांटोलोजी की बात है, वो डिस्क्राइब करता है इस्ट्रॉक्चर ओफ रियालिटी और स्टडी ओब बीग यह जो होना, नौलेज होने का वजूद जो है, उसको यह डिस्कस करता है और उसके जो है, रियालिटी को, तो यह actually pure philosophy की चीजा है जिसको आप एक बार देख लेंगें तो आपको समझने आएगा, जी एक question sir आया था, मुहमद हैदर इमाम फ्रॉम जम्मू सेंट्रल इन्वरसिटी वो कह रहा है कि, what is ontological approach in research? अप्रोच नहीं, ontological जो एजम्संस है या ontology की फिलोसफी है, उसके light में हम देखना knowledge की reality, जो knowledge आप construct करते हैं, what you construct उसका reality हम चेट करते हैं, तो जैसे हमने कहा कि knowledge, what we acquire, that knowledge appears to be, to be, to be, to be, actually we collect data from the people who are having knowledge, who act as a passive actor, they are not very involved into the situation. So actually, the data what we got, that got from a person that appears to be receptical, वो जो है कि knowledge या information का receptical है, और वो information external stimuli स्याया है. तो actually, यह हमारा issue है, कि ontological में यह reality of knowledge को चेट करें, तो यह जो philosophical basis है, इस basis के आधार पर we try to evaluate the research, these two paradigms, positivism and interpretism, यह हमारा मकसद है. Okay, sir. One and last question, sir. हम लो ले रहे हैं. यह है, research scholar, RS Yedurappah, research scholar from Karnataka. इनका यह कहना है कि, sir, what is the relationship between epistemology and research method? It is quite related. Because once you talk of epistemology, तो सिदी सिदी बात है, तो सिदी सिदी बात है, वालिड नॉलेज को कैसे आप देखें? यह नॉलेज वैलिड हैं इसके methodological propositions को आप देखेंगे, इसके justification को देखेंगे, कि जो नॉलेज, the knowledge you acquire, that knowledge does not, actually, that knowledge basically tries to, tries to suggest, give suggestions, how the system will be managed. This is not from the point of view of the seeking knowledge. Knowledge, the goal of knowledge, what you call the knowledge itself, it's goal. You explore the processes, you explore the, what you call, if the relationship is not working, then you try to suggest how to alter the relationship to make a new relationship. So, it's the relationship. Relationship, we have to weave. Relationship is hanging in the air. Here's your philosophical base, and here is the result. Now, on the basis of this, you try to evaluate what kind of knowledge you have acquired. It is basically valid knowledge or not, or it is real knowledge or not. It is the philosophical, ontological basis. On that basis, you have to evaluate. And I tried to evaluate it. So, there are various phases. This is just the beginning. Actually, what I wanted, I wanted care researchers are very expert. They do philosophy, they do, they, they, they either use positivist method or interpretive method, but my proposition is here that if they should also look ahead of it, he, when you acquire knowledge, how the system will be, will be what you call, this will, this will, this will, this will balance the system. Why it is, if, if there is, you explore the relationship, whether system could be balanced or not, or there is a need of change into the relationship. So, we have to work for the freedom, individual freedom. There should be freedom in method and freedom in, in, in what you call, freedom in aim and freedom in result, both. Otherwise, you have set of norms and you are working under that norm. Okay? Okay, sir. Thank you very much, sir. No problem, sir. Thank you, sir. Please, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. I know you, sir. It's a very important question. इस विशय को जिस विशय में आपने जैसे जैसे components के बारे में आपने बताया चाहे वो ontology हो, epistemology हो, चाहे वो methodology हो, बहुत easy way में आपने बताया और हम पो लगता है कि वो सारे परतिभागयों को काफी अच्छा लगा होगा और अच्छे-चे comments भी आया हैं सर्थ, तो आपका सर इस virtual platform से जोड़ने के लिए तहे दिल से दन्यवाद, मैं अपने principal mem से अनरोध करूँगा कि सर को एक e-memento, मैं चाहूँगा कि हमारे तक्नीकी सायक e-memento सर को सर के screen पर लाएं, सब लोगो देख पाएं, उसको और मैं आगर करूँगा अपने principal mem से कि वो उन्हें e-memento दे Thank you. Sorry, मैं अन्यूट नहीं हूँ पारिती, sorry. Please accept this e-memento with lots of regards, sir. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Great opportunity for me. Thank you, sir. Thank you very much, sir. जैसा कि सभी लोग जानते हैं कि हम अपने कार्यक्रम का विराम राष्टे गान के साथ करते हैं, तो आइए, सब लोग अपने अपने जगर खर्य हो जाएं और राष्टे गान गार करके इस कार्यक्रम को विराम दें. कर्के एंचे कार्यक्रम के लोग आएं जगए भारत भाग्य विदापता उन्चाब जवारत् अच्छात मराथा दाविड उख्खड वंगा दिंज हिमाचल यमुनागंगा उच्छल जलतितरंगा तवशुभ नामे जागे तवशुभ आशिष मागे दाहे तवजय गाथा जनगन मंगन दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे, जय हे, जय हे, जय हे, जय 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 हे भारत मता की जय हे, भारत मता की, जय हे, वंदे, मात्रों, वंदे, मात्रों, एकता अखंडता पनी रहें, अमर रहें चलिए, आज हम इस कारत्रम को यहीं वीराम देते हैं, कल हुना हम लोग अपने समया अनुसार जुड़ेंगे, एक नए विशय के साथ, और एक नए वक्ता के साथ, आप सभी का इस प्रेर फॉर्म से जुड़ने के लिए, तहे दिल से धनिवाद, बहुत-बहुत आभाद, जए सकता स्ट сценा के सानने सOW जए आपिते हैं, आप मत वहीं दोबगादीों में के दो सा नाम वक्ता, एक नहीं जる क्ता, सदि़ से घुरिशनिये वemorत पके सर से विए से ज एक है, जे वADा सका है, हम इसके आथ एक का वाई एॉर्दिवाने के प рукई, एक हो सम रएफ दिन्